हाँ जी, very very good morning guys, क्या हाल चाल है सब लोगों के? आ गए सारे तो बच्चे कम हैं आज, बारिश हो रही है, बर्फ भी पड़ी हुई है फ्रेश फ्रेश। तो क्या हाल चाल है सब लोगों के? कितने लोग हैं? एक दो, कम ही लोग हैं आज। चलो जी, कहाँ पे थे हम लोग लास्ट लेक्चर, क्या कर रहे थे? हाँ जी, लास्ट लेक्चर में किसी को इशू कोई डाउट निकल के आया तो वही बताओ, नहीं तो फिर फटाफट से आगे बढ़ेंगे हम लोग, बात करेंगे फर्दर जो आपके टॉपिक्स हैं ऑन आपका इकोलॉजी एंड उसके कंसेप्ट्स के ऊपर आएंगे। थोड़ा सा दो तीन इंपॉर्टेंट डिस्कशन यहाँ पे करने वाली हैं ये। तो आज का लेक्चर जो है दिस विल बी अगेन एक घंटे का लेक्चर होगा, और कल परसों जो है मैं एनवायरनमेंट कवर अप करके आपको जो है ज्योग्राफी से फ्री कर दूंगा, and then we will be moving up. Okay, hold करो गाइस, एक बारी माइक का कुछ इशू है थोड़ा सा, लेट मी कंफर्म इट. एक बारी आप गाइस कंफर्म करोगे फटाफट से कि आवाज़ ठीक आ रही है मेरी, एको तो नहीं कर रही है? जल्दी से कंफर्म कर दो, एको तो नहीं आ रहा है मेरी आवाज़ में? ठीक आ रही है, चलो ठीक है, ओके ठीक है, परफेक्ट परफेक्ट परफेक्ट, चलो ठीक है जी, बहुत बढ़िया। चलो let us start with today's topic then. जितने लोग आगे आगे, जितने नहीं आएंगे कोई चक्कर नहीं है। मूव करते हैं हम लोग अपने नए अपने टॉपिक के ऊपर, environment, ecology, biodiversity, climate change. और बहुत सारे बच्चों का मैसेज आया था, सर हम ये क्यों पढ़ रहे हैं? भैया इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि एक या दो क्वेश्चन आ जाते हैं, एंड इस करके जो है ज्योग्राफी के अंदर ही बेसिकली इन्वायरमेंट जो है कोई अलग से सब्जेक्ट नहीं है, कोई जो इकोलॉजी इन्वायरमेंट है अलग से सब्जेक्ट नहीं है। हम लोग इसको जो है ज्योग्राफी में बायो जियोग्राफी के नाम से पढ़ते हैं, ठीक है जी, बायो जियोग्राफी के नाम से पढ़ते हैं। तो बात एक ही है, अगर आप थोड़ा बहुत एनवायरनमेंट पढ़ोगे भी तो इसमें कोई हार्म नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। क्वेश्चन एक दो फंस जाते हैं, जैसे हमने देखे थे लगातार 2016 में और 2018 के नायब तहसीलदार के पेपर में हम लोगों ने जो है वेटलैंड के ऊपर क्वेश्चन देखा था, ठीक है जी, वेटलैंड्स के ऊपर, रामसेर कन्वेंशन के ऊपर क्वेश्चन देखा है। तो बेसिकली क्वेश्चन फंस जाते हैं, इसीलिए अपन लोग जो है इसको कर रहे हैं, ठीक है, वरना इतनी मगजमारी मारने की क्या जरूरत थी, मैं जल्दी छोड़ देता, मेरे को भी बाकी काम करने में जो है आसानी होती। बट अगेन मेन मोटिव जो है that is to what, that is to make sure कि हम लोग जो है सारी चीजें कवर अप कर लें और आपका कुछ जो है इस तरह की चीज छूटे ना, ठीक है कि नहीं, ये हमारा मेन मोटिव रहा है। Anyway, so let us start with today's topic. हम लोग जो है फटाफट से ओवरव्यू देते हैं। पिछले टॉपिक में हमने क्या किया था, जो लोग नए जुड़ रहे हैं साथ में, सो, हम लोग ने जो है इकोलॉजी के Concepts को हमने स्टार्ट किया था। मैंने आपको इकोलॉजी डिफाइन करी थी कि बेसिकली इकोलॉजी क्या है, it is oikos and logos, ये जो है दो बेसिकली uh, वर्ड्स का बना हुआ है। ओइकस का मतलब क्या होता है, सराउंडिंग्स, that means हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम लोग अपनी सराउंडिंग्स को स्टडी करते हैं। Logos is the study of, है ना। सो हम सराउंडिंग्स को स्टडी करते हैं। सराउंडिंग में हम लोग क्या देखते हैं, दो तरह के जो आप आप कह सकते हैं aspects हैं वो हम लोग यहाँ पे इंटरेक्ट होते देखते हैं। That is abiotic factors and biotic factors. Biotic means जीवित और एबायोटिक मीन्स अजीवित। तो ये जो फैक्टर्स हैं ये इंटरेक्ट करते हैं और इसके कारण हमारा एक इकोसिस्टम, एक एक बेसिकली सराउंडिंग्स बनते हैं और इकोलॉजी को हम इसी चीज को स्टडी करते हैं। हमने Ernst Heinrich Philippine Augustin Haeckel के बारे में सुना था। ही वॉज the person जिसने इकोलॉजी का, he is known as the father of ecology, और बायोलॉजी में भी इन्होंने बहुत सारा काम किया है, बहुत सारी स्पीशीज को डिस्कवर किया, मैंने आपको बताया था, ठीक है जी। मैंने आपको ब्रॉड जो है बायोस्फीयर की जो एक हायरार्की है उसको बताया था। सबसे पहले हमने कहां से स्टार्ट किया था, हमने ऑर्गेनिज्म के साथ स्टार्ट किया था। ऑर्गेनिज्म की एक फंक्शनल यूनिट कौन सी होती है, that is स्पीसी, ठीक है जी। स्पीसी कौन सी चीज, क्या चीज होती है, वो जानवर जो एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड कर पाते हैं उन्हें हम लोग स्पीसी बोलते हैं। उनका जेनेटिक मेकअप मेकअप जो है ऑलमोस्ट सिमिलर होता है और एक दूसरे के साथ इंटरब्रीड कर पाते हैं, ठीक है जी। स्पीसीज में हम लोगों ने जो है पिछली बारी बड़ी सारी चीजें पढ़ी थी, जैसे हम लोगों ने इंटरैक्शन पढ़ा था स्पीशीज का, जब वो अपने एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करते हैं तो उसके साथ हमने देखा था बड़ी सारी जो है अडेप्टेशन निकल के आती हैं। जैसे हमने लाइट के साथ अडेप्टेशन देखी थी, जैसे हम लोगों ने बेसिकली टेम्परेचर के साथ अडेप्टेशन देखी थी, जैसे हम लोगों ने बेसिकली अपने आसपास के सराउंडिंग के साथ uh, uh, जो है अडेप्टेशन देखी थी, जैसे सवानाज या इन टाइप में किस तरह की अडेप्टेशन हो रही है, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने बात किया था। लाइट कलरेशन, जैसे एग्जांपल कैमोफ्लाज हमने बात करी थी, हम लोगों ने बात करी थी मिमिक्री के बारे में, हम लोगों ने बात करी थी बेसिकली कलरेशंस के बारे में हम लोगों ने बात करी थी, हम लोगों ने प्लांट्स में बात करी थी, जैसे सियोफाइट्स होते हैं या फिर हेलोफाइट्स होते हैं आपके, ठीक है जी, हाइड्रोफाइट्स होते हैं, जेरोफाइट्स होते हैं, इस तरह की हमने बहुत सारी बातें यहाँ पे कल जो है की थी। Okay, so next is second organism के बाद जो है हम लोग बात करते हैं next move to towards the after organism we move toward that.
ऑर्गेनिज्म के बाद क्या आता है, पॉपुलेशन आती है। पॉपुलेशन इज नथिंग बट एक पर्टिकुलर स्पीसी की जो है नंबर्स एक पर्टिकुलर जगह में जो हम देखते हैं उसे हम पॉपुलेशन बोल देते हैं। बड़ी सारी चीजें हमने यहाँ पे पढ़ी थी। देख ए, एक तो हमने जो है पॉपुलेशन का इंटरेक्शन पढ़ा था यहाँ पे कि अलग अलग पॉपुलेशन जो है किस तरह से इंटरेक्ट करती हैं। तो हमने यहाँ पे क्या पढ़ी थी, हम लोगों ने बेसिकली इंटरेक्शंस में म्यूचुअलिज्म देखा था यहाँ पे, एंड देन उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे कमेंसेलिज्म देखा था, ठीक है, म्यूचुअलिज्म पढ़ा था, कमेंसेलिज्म पढ़ा था, पैरासिटिज्म पढ़ा था, पैरासिटिज्म के बारे में हमने बात करी थी यहाँ पे, एमेंसेलिज्म के बारे में बात करी थी हम लोगों ने यहाँ पे, ठीक है जी। एंड देन पैरासिटिज्म हो गया, म्यूचुअलिज्म हो गया, एमेंसेलिज्म, बाकी सारे एस्पेक्ट जो है इसके साथ दो और एस्पेक्ट्स है वो हम लोगों ने बात करी थी, ठीक है। इसके अलावा हमने यहाँ पे कैरिंग कैपेसिटी भी बात करी थी। कैरिंग कैपेसिटी जो है एक पॉपुलेशन की कितनी होती है और क्या होती है, और कोई जो है बायोटिक पोटेंशियल, इसके बारे में भी हम लोगों ने बात किया था, ठीक है। बहुत सारी पॉपुलेशन इंटरेक्ट करती है तो क्या बनाती हैं, they form biotic community. Biotic community के बारे में आज हम बात करेंगे। Biotic community is nothing but population, बहुत सारी पॉपुलेशन की स्पीशीज की population, X species, Y species, Z species, इसकी पॉपुलेशन जो है इसको हम लोग जो है यहाँ पे पढ़ते हैं, ठीक है। एक इंटरेक्शन तो हमने पढ़ी ली इसकी, बट इसके अलावा और बहुत सारे कंसेप्ट्स होते हैं जो हम लोग मैं आज आपको बताऊंगा। देन उसके अलावा जो है बायोटिक कम्युनिटी के बाद हम लोग पढ़ते हैं इकोसिस्टम। इकोसिस्टम जो है वो फंक्शनल यूनिट है जहां पे इकोलॉजी आपको आ, काम करती दिखेगी। इसमें बेसिकली हम लोग वही ए बायोटिक फैक्टर, बायोटिक फैक्टर कौन से होगी, ये बायोटिक कम्युनिटी जो है ये क्या करती है, ये बायोटिक कम्युनिटी ये बायोटिक फैक्टर बनाती है और ये क्या करती है, अपने फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करती है। और यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, यहाँ पे बेसिकली हम लोग इसका इंटरेक्शन पढ़ने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे अलग अलग तरीके, चार तरीके से पढ़ते हैं, मैं आज बताऊंगा आपको। जैसे कि यहाँ पे प्रोडक्टिविटी कैसे निकल के आती है, ठीक है जी। देन उसके बाद हम लोग देखते हैं न्यूट्रिएंट फ्लो कैसा देखने को मिलता है, एनर्जी फ्लो कैसा देखने को मिलता है, एंड बेसिकली जो वेस्ट है, डीकम्पोजिशन है, वो कैसे होता है, ठीक है। ये सारी बातें करेंगे हम लोग। इकोसिस्टम में बहुत सारे इकोसिस्टम मिलके जो है वो क्या बनाते हैं, वो लैंडस्केप बनाते हैं। मैंने आपको बताया था लैंडस्केप जो है, बहुत सारे लैंडस्केप मिलके क्या बनाते हैं, बायोम्स बनाते हैं, और बायोम्स जो है वो क्या बनाता है हमारा, फाइनली बायोस्फीयर बनाता है। वो स्फीयर जहां पे कि सारे जीवित जो जी जहां जीवन है वो वहां पे पनपता है, ठीक है। इसको मैं आगे फर्दर कंटिन्यू करूंगा बायोटिक कम्युनिटी के साथ। So let us move quickly towards that area. I hope ये सारी पीपीटी आपने देख भी ली होगी और ये सारे कंटेंट आपने पढ़ भी लिया होगा। I have try to make sure कि जितना ज्यादा कंटेंट जो है रेलेवेंट रख सकूं, जितना ज्यादा पेपर के हिसाब से रख सकूं, उतना मैंने जो है इसको रखने की कोशिश की है, ठीक है जी। I have covered almost all the aspects. और अगर आप अगर अपना एनसीईआरटी खोल के देखोगे ना तो एनसीईआरटी का जो है ऑलमोस्ट सारा कवरेज मैंने कर दिया है। ओके, लेट अस मूव फटाफट से। हम लोग बात करते हैं बायोटिक या बायोलॉजिकल कम्युनिटी या बायोटिक कम्युनिटी के बारे में, ठीक है जी। बायोटिक कम्युनिटी बोल देते हैं, बायोलॉजिकल कम्युनिटी भी बोल देते हैं। इट इज बेसिकली व्हाट, जैसे मैंने आपको बताया, इंटरेक्शन है डिफरेंट बायोलॉजिकल पॉपुलेशंस का, अलग अलग जो है अलग अलग स्पीसीज की जो जनसंख्याएं होती हैं एक पर्टिकुलर जगह में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करती है। वही जैसे मैंने आपको बताया था कि आप <clears throat> अफ्रीका के सफारी रीजन या कोई अगर आप जैसे डिस्कवरी चैनल देख रहे हो तो उसमें सफारी चैनल देखते हो, अफ्रीकन सफारी देखते हो तो उसके अंदर आप बड़े सारे जानवर देखते हो, है ना। तो ये सारे क्या है, बेसिकली बायोटिक कम्युनिटी बनाते हैं एक जगह में। जैसे कि आप घास घासीय मैदानी या फिर घास वाले मैदानों में जेब्राज देखते हो, विल्डर बीस्ट देख रहे हो, ठीक है जी। एंड इसके अलावा और बहुत सारे जानवर होते हैं, हिरन होते हैं, लाइक शेर होता है, है ना, लायंस का प्राइड होता है, आपको हयानाज देखने को मिलते हैं, लकड़बग्गे जिन्हें हम बोलते हैं, ठीक है। बहुत सारे इस तरह के जानवर आपको देखने को मिलते हैं। तो इन सबको हम लोग क्या बोलते हैं, this is called as a biotic community, ठीक है जी। क्या बोलते हैं, बायोटिक कम्युनिटी बोलते हैं। एनीवेज, सो बायोटिक कम्युनिटी में जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पे बड़े सारे आपको रिलेशंस देखने को मिलते हैं। एक जानवर दूसरे जानवर के साथ रिलेशन रखता है, किस तरह के, जो मैंने पीछे आपको बताए थे पॉपुलेशन इंटरेक्शन, जैसे कि प्रेडेटर प्रे रिलेशन होता है आपका, कंपटीशन होता है, म्यूचुअलिज्म होता है, ठीक है जी। और ये सारा मिलकर क्या बनाता है, एक मैश बनाता है, जिसे हम फूड चेन या ट्रॉफिक लेवल्स बोलते हैं। मैं आगे अभी फूड चेन और ट्रॉफिक लेवल के बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। बट इसको स्टार्ट करने से पहले ना, बायोलॉजिकल कम्युनिटी के अंदर बड़ी सारी ऐसी स्पीसीज होती है जिनका अलग अलग जो है रूप होता है या अलग अलग बेसिकली उनका फंक्शन होता है, और इन फंक्शन के हिसाब से हम इन स्पीसीज को जो है कैटेगराइज करते हैं, वो हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे कि सबसे पहली जो स्पीसी आती है वो है की स्टोन स्पीशी, ठीक है जी। अब बायोटिक कम्युनिटी में, बायोटिक कम्युनिटी में जैसे जहां पे बहुत सारी आपको स्पीशीज देखने को मिल रही हैं, X Y Z A B C, उसमें जो है एक स्पीसी या एक से ज्यादा दो स्पीशी हो सकती हैं। एक स्पीशी जनरली जो है क्या करती है, वो एक की स्टोन स्पीशी की तरह काम करती है। अब की स्टोन स्पीशी होता क्या है भाई? की स्टोन स्पीशी वो स्पीशी होती है जो पूरे के पूरे इकोसिस्टम को, पूरे की पूरी बायोटिक कम्युनिटी को होल्ड करके रखती है, उसको जो है बैलेंस बना के रखती है, ठीक है जी। तो ये बेसिकली एक इंपॉर्टेंट पिलर होता है। अगर ये पिलर गिर गया ना तो ये क्या होता है, पूरा पूरा जो है इकोसिस्टम जो है वो गिर जाता है, उसका ढांचा जो है टूट जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, इट इज दैट आर्क, है ना। अगर मैं इसको इसको बिल्डिंग कोड के हिसाब से देखूं तो इट इज दैट आर्क, वो जो है बिल्डिंग ब्लॉक है। अगर ये निकल जाए तो इवेंचुअली क्या होगा, सारा का सारा जो है सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा, सारी की सारी बायोटिक कम्युनिटी कोलैप्स कर जाएगी, ठीक है जी। जनरली ये कौन लोग होते हैं, they are generally the apex predators, जो कि आपको देखने को मिलते हैं एक इकोसिस्टम में, ठीक है कि नहीं। एपेक्स प्रेडेटर्स होते हैं जनरली, ठीक है जी। तो एक ये एपेक्स प्रेडेटर एग्जांपल देता हूं मैं आपको, जैसे कि एक बहुत इंपॉर्टेंट बहुत फेमस एग्जांपल है, ठीक है जी, वुल्फ्स का इन येलोस्टोन नेशनल पार्क। हाँ भी भाई बता दो <clears throat> येलोस्टोन नेशनल पार्क कहां पे मिलता है? चैट फटाफट से, येलोस्टोन नेशनल पार्क कहां पे मिलता है? Anyone? Yellowstone national park, Yellowstone national park कौन सी कंट्री में है?
ओके, सो बेसिकली हुआ क्या यहाँ पे, yes it is in USA, ठीक है जी। Now anyways coming back, so wolves क्या हुआ, ये यूएस, ये येलोस्टोन नेशनल पार्क था, यहाँ पे जो है सेवेंटीज से पहले नाइनटीन सेवेंटीज, नाइनटीन सिक्सटीज, मतलब स्टार्टिंग ऑफ ट्वेंटियथ सेंचुरी यहाँ पे बहुत सारे वुल्फ्स मिलते थे, ठीक है जी। तो वुल्फ्स का जो है यहाँ पे proper, you use to find a lot of wolves here, and because of them ये वुल्फ्स जो हैं क्या करते थे, इन्होंने इकोसिस्टम को संभाल के रखा हुआ था। ये हमें नहीं पता था वैसे अभी, पर इकोसिस्टम को संभाल के रखा था। But with time what happened, starting of twentieth century, जैसे जैसे इंसान ने जो है कवरेज करना स्टार्ट किया या फिर इंसान ने इन एरियाज में जो है रहना स्टार्ट किया, इन्होंने क्या किया, वुल्फ की हंटिंग होनी स्टार्ट हो गई। बहुत ज़्यादा वुल्फ की हंटिंग की गई और इसके कारण क्या हुआ, ये वुल्फ जो है ऊंची पहाड़ियों में डिस्पर्स हो गए, है ना, इधर उधर चले गए और येलोस्टोन नेशनल पार्क से जो है ये वुल्फ जो है खत्म हो गए। तो विद इन नाइनटीन सेवेंटीज में जो है खत्म हुए थे और विद इन ट्वेंटी ईयर्स नाइनटीन नाइंटीज़ तक आते आते येलोस्टोन का सारा इकोसिस्टम बदल गया। बेसिकली क्या हुआ, सारा जो नीचे लो लाइंग एरिया थे ये क्या हुआ, ये उजाड़ हो गए। यहाँ पे जो है आपको घास जो है, घास ग्रासेस जो है वो खत्म हो गई। यहाँ पे जो फॉरेस्ट थे, फॉरेस्ट की जो इतनी सारी वैरायटी थी जंगलों की या फिर पेड़ों की, वो खत्म होने लगी। और इसके कारण क्या हुआ, जो यहाँ पे नदी बह रही थी, ये नदियां जो हैं क्या हुआ, बहुत उफान में आने लगी, बहुत ज्यादा सिल्ट लेके आने लगी और इन ये जो है अपना कोर्स चेंज करने लग गई, ठीक है, जिसके कारण लोअर एरियाज में फ्लड आने लग गए, ठीक है। तो बहुत सारे जो जीव वैज्ञानिक है उन्होंने क्या देखा, उन्होंने इसको स्टडी किया और देखा कि इनका जो प्राइम कारण था वो था वुल्फ्स का यहाँ पे ना होना। अब वुल्फ्स ने ऐसा क्या किया, ठीक है, वुल्फ जो थी यहाँ पे की स्टोन स्पीशी थी, वो क्या करती थी, वो वुल्फ्स ने जो है उन्होंने जो यहाँ पे डियर की पॉपुलेशन थी उसको चेक पे रखा था, मींस उसकी पॉपुलेशन को ज्यादा बढ़ने नहीं दिया। जब वुल्फ्स खत्म हो गए तो क्या हुआ, ये डियर की पॉपुलेशन जो है बहुत ज्यादा मल्टीप्लाई करती रही एंड डियर को क्या चाहिए, खाना चाहिए ना, तो इन्होंने क्या किया, ये ऊपर के जो पहाड़ी मैदानों से नीचे आए, पहाड़ी वाले रीजन से नीचे, और यहाँ की जो है घास को साफ करने लग गए। अब घास जो है यहाँ पे प्रॉपर जनरेट नहीं कर पाई, ग्रो नहीं कर पाई, ठीक है, क्योंकि डियर जो है सारी घास खा जाते थे। इवेंचुअली इससे क्या हुआ, इससे जो है बहुत सारा सॉइल इरोजन हुआ और यहाँ पे नदियां जो हैं बहुत सारी मिट्टी को कैरी करने लगी। जब भी बारिश होती थी मिट्टी जो है बहुत सारा कैरी हो जाती थी नदी में, जिसके कारण क्या हुआ, नदी में जो है इस तरह की मिट्टी के कारण बहुत ज़्यादा हम लोग फ्लडिंग देख रहे थे या वो अपना जो है कोर्स बहुत ज़्यादा चेंज करने लग गई थी। तो ये चीज़ हमने देखी। इवेंचुअली हमने क्या किया, फिर नाइनटीन नाइंटीज़ के बाद हमने वुल्फ्स को दोबारा यहाँ पे क्या किया, दोबारा येलोस्टोन नेशनल पार्क में हम लोगों ने रिहेबिलिटेट किया। यहाँ पे जो है बहुत सारे वुल्फ के पैक छोड़े गए। इन वुल्फ ने क्या किया बेसिकली, इन वुल्फ्स ने जो, क्योंकि घास के मैदान जो थे यहाँ पे बहुत इजीली हंट किया जा सकता था ना, मतलब डियर्स को बहुत इजीली मारा जा सकता था, तो वुल्फ्स ने यहाँ पे क्या किया, इन्होंने डियर को यहाँ पे पॉपुलेशन को आ, मारना स्टार्ट किया, खाना स्टार्ट किया और डियर जो है वो क्या हुआ, दोबारा ऊपर के मैदानों में चले गए जहाँ पे इन्हें मारना मुश्किल था। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे घास जो है वो पनपने लग गई, ठीक है जी, घास पनपने लग गई, घास पनपने क्या हुआ, सॉइल इरोजन कम हो गया। फिर यहाँ पे और स्पीशीज आई, ठीक है जी, घास पनपी, घास पनपने के बाद क्या हुआ, इवेंचुअली बर्ड्स यहाँ पे, क्योंकि घास के साथ क्या आएंगे, घास के साथ आते हैं कीड़े, है ना, इंसेक्ट्स आते हैं। इंसेक्ट्स के साथ क्या आती हैं, बर्ड्स आती हैं। तो बर्ड्स यहाँ पे आने लग गई और बर्ड साथ में क्या लेके आती हैं, जनरली कोई फ्रूट का बीज ले आए या कोई इस तरह की चीज, पोलन्स लेके आती हैं। इवेंचुअली धीरे धीरे यहाँ पे क्या हुआ, बड़े बड़े जो है वो पेड़ भी आने लग गए, एक ट्री के इकोसिस्टम भी बनने लग गए, एस्पन के पेड़, विलो के पेड़ जो है वो यहाँ पे देखने लग गए। और इन सबसे क्या हुआ, सॉइल इरोजन कम हुआ तो रिवर जो है वो क्या हुई, वो स्टेबलाइज कर गई। और विद इन 25 ईयर्स, लाइक 2005 तक आते आते what happened, the whole ecosystem of Yellowstone river जो है वो दोबारा बैलेंस में आ गया था। तो मेरे ये कहानी सुनाने का बेसिकली मतलब क्या है, इसका मेरा मतलब ये है कि भाई जो कीस्टोन स्पीशी होती हैं वो क्या होती हैं, वो पूरे के पूरे इकोसिस्टम को क्या करती हैं, बैलेंस में रखती हैं और उसको मेंटेन करके रखती हैं, ठीक है जी। और जनरली ये कौन काम करता है, ये प्रिडेटर्स करते हैं काम। तभी तो हम लोग देखो, हम लोग टाइगर्स को क्यों बचा रहे हैं, why we are saving tigers, obviously because of national interest and obviously because of the like nature conservation के लिए भी। बट टाइगर्स जो है, अगर हम टाइगर्स को बचाएंगे तो टाइगर्स के साथ पूरा का पूरा इकोसिस्टम जो है वो क्या होगा, वो रिस्टोर हो जाएगा। क्यों? Because tiger जो है they are keystone species, ठीक है जी। सो I hope इतना आपको समझ में आया कि मैंने ये सब चीजें आपको क्यों बताई, ठीक है जी। So tiger is why, tiger is an keystone species है आपका, ओके। सो that's why हम लोग टाइगर रिजर्व्स बना रहे हैं एंड इससे क्या होगा, टाइगर्स के साथ पूरा पूरा इकोसिस्टम जो है वो कंजर्व हो जाएगा, okay. So this is one part of it. Then next is link species. और क्या होता है, लिंक स्पीशीज जो है, इट is that species जो क्या करती है, दो अलग अलग स्पीशीज को एक बायोटिक कम्युनिटी में, लेट से एक्स वाई, इनको जो है लिंक करवाती है, ठीक है नहीं। तो लिंक या कनेक्टर की तरह काम करते हैं। और इसका बेस्ट सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है, this is pollinators, ठीक है जी। पॉलिनेशन में क्या होता है, एक थर्ड स्पीशी है, देखो ये प्लांट की स्पीशीज एक्स प्लांट स्पीशी हो सकती है, वाई प्लांट स्पीशी हो सकती है, बेसिकली अलग अलग प्लांट की स्पीशीज हैं। और पॉलिनेटर्स क्या करते हैं, जैसे बैट मैंने बताया था आपको, बैट्स होते हैं, बीज होती हैं, बर्ड्स होते हैं और आपके बटरफ्लाइज होती हैं। ये क्या करती हैं, ये जो है पोलन डिस्पर्सल का काम करती हैं, जिसके कारण हमको क्या देखने को मिलती है, विविधता जो है वो देखने को मिलती है, बायोडाइवर्सिटी देखने को मिलती है, ठीक है जी। सो ये जो है क्या है, they are pollinators या लिंकर्स होते हैं जो क्या करते हैं, इकोसिस्टम में लिंकेजेस प्रोवाइड करने का काम करते हैं, ठीक है। बिल्कुल जी, eagle is also a keystone species, very nice. So next is indicator species, ठीक है जी। Indicator, eagle is also a predator ना, सो इंडिकेटर स्पीशी आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट इंडिकेटर स्पीशी क्या होते हैं, these are the most sensitive species जो हमें एक बायोटिक कम्युनिटी में देखने को मिलता है, ठीक है जी। A B C D E and F सबसे सेंसिटिव स्पीशी होती हैं। और जनरली कुछ भी अगर इकोसिस्टम में इकोसिस्टम में अगर हमें कोई भी जो है चेंज देखने को मिलता है, अगर like let us say physical जो है इसकी कंडीशन चेंज हो गई। कंडीशन कैसे चेंज होगी, जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसके कारण टेम्परेचर इंक्रीज हो गया है ना, या हमारे किसी, हमने किसी, हमारी किसी एक्टिविटी के कारण जो है पॉल्यूशन वो इंक्रीज हो गया, तो इसके कारण क्या होता है, सबसे पहले ये स्पीसीज के ऊपर इफेक्ट आता है और इनके नंबर या तो बहुत जल्दी डिक्लाइन कर जाएंगे या जो है ऑल टुगेदर वाइप आउट हो जाएंगे, या इस तरह कुछ भी इस तरह के इफेक्ट होते हैं और हमें पता चल जाता है कि इकोसिस्टम में जो है वो प्रॉब्लम है। ठीक है जी, तो ये इंडिकेटर काम करते हैं कि भाई ये इकोसिस्टम में स्ट्रेस आ गया है और इसके कारण इनके नंबर जो है ड्विंडल करने लग जाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल जैसे कि हम लोग ओशियनिक इकोसिस्टम में जो है सबसे इंपॉर्टेंट इंडिकेटर स्पीशी का काम कौन करते हैं, वो काम करते हैं कोरल्स। ठीक है जी, कोरल थोड़ा सा भी, क्योंकि कोरल्स की स्पेसिफिक कंडीशन है कोरल रीफ्स की पनपने की, तो जैसे ही कंडीशन में थोड़ा बहुत भी बदलाव आता है तो इनका क्या हो जाता है, इनका ब्लीचिंग हो जाता है। ठीक है जी, ब्लीचिंग का मतलब क्या होता है, बेसिकली कोरल्स क्या करते हैं, वो जो जूजैंथले है, मैंने कल लास्ट टाइम बताया था, जूजैंथले एक एल्गे है जिसके साथ कोरल रहते हैं, उनको इजेक्ट कर देते हैं और इन्हीं के कारण जूजैंथले के कारण इनको अलग अलग कलरेशंस मिलती हैं। ठीक है जी, सो कलर ये जूजैंथले इंजेक्ट इजेक्ट करने से क्या होगा, कोरल जो है वो पेल येलोइश कलर के हो जाते हैं, जिसे हम ब्लीचिंग बोलते हैं। सो कोरल ब्लीचिंग जो है बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है कि भाई कोई इकोसिस्टम में क्या है, स्ट्रेस में है। सिमिलरली जो है लाइकन्स जो हैं वो भी यही काम करते हैं, लिचन्स ये भी यही काम करते हैं, थोड़ा सा स्ट्रेस करने या फिर थोड़ा सा भी पीएच चेंज होने में इनका जो है कलरेशन चेंज हो जाता है एंड ये जो है पेल कलर के हो जाते हैं, इसके कारण भी हमें यही चीज़ पता चलती है। Okay, understood. So I hope पता चला होगा, प्रेडेटर स्पीशी पता चला, link species, indicator species, keystone, ये मैंने अभी आपको बताना है by the way, sorry. Okay okay ठीक है, परफेक्ट। चलो आगे चलते हैं हम लोग। एनीवेज, तो इको देन आते हैं, इसी में और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स आते हैं, that is ecotone, edge effect and edge species. ठीक है जी, अब एज इफेक्ट, इकोटोन या एज स्पीशी क्या होते हैं? बेसिकली इकोटोन्स वो जगह होती हैं जहां पे दो इकोसिस्टम जो है वो क्या करते हैं, वो मिलते हैं। ठीक है, जैसे कि घास का मैदान है, ये घास का मैदान है आपका, ठीक है जी, और यहां से जो है लेक स्टार्ट हो रही है। ठीक है जी, लेक स्टार्ट हो रही है, घास का मैदान है और लेक स्टार्ट हो रही है। तो ये देखो, ये जो इकोसिस्टम है, ये ecosystem one, this is basically a grassland ecosystem है ना, ग्रासलैंड इकोसिस्टम है। और ये इकोसिस्टम टू है आपका, ये बेसिकली एक आप लगाओ रिवर या फिर लेक या फिर पॉन्ड इकोसिस्टम है, है कि नहीं। तो ये जो है दो इकोसिस्टम यहाँ पे मिल रहे हैं। ठीक है जी, ये दो जो है एक इकोसिस्टम यहाँ पे आपको मिल रहे हैं एंड ये जो एरिया है जहां पे ये दो इकोसिस्टम मिलते हैं, ये एरिया, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग इकोटोन बोलते हैं।
ठीक है जी, क्या बोलते हैं? इकोटोन बोलते हैं। सो इकोटोन में जो है क्या देखने को मिलता है आपको, एक इफेक्ट देखने को मिलता है जिसे हम लोग कहते हैं एज इफेक्ट। अभी एज इफेक्ट क्या चीज है? एज इफेक्ट इज बेसिकली जहां पे देखो, यहाँ पे अगर मान लो आपको चार स्पीशी देखने को मिल रही हैं, चार अलग-अलग स्पीशी देखने को मिलती है, यहाँ पे तीन अलग-अलग स्पीशी देखने को मिलती है, तो इस जगह में आपको जो है नौ से दस अलग-अलग स्पीशीज देखने को मिल सकती हैं। ठीक है जी। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे बाकी दोनों पेरेंट जो इकोसिस्टम उन पे कंपेयर करके ये जो इकोसिस्टम है, इकोटोन है, यहाँ पे आपको कंपेरेटिवली हाइयर स्पीसीज जो है देखने को मिल रही हैं, या फिर स्पीसीज की रिचनेस जो है वो कंपैरेटिवली हाई है। स्पीसी रिचनेस का मतलब नंबर ऑफ स्पीसीज यहाँ पे जो मिल रही हैं वो कंपैरेटिवली ज्यादा हैं। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग एज इफेक्ट जो है वो बोलते हैं। ठीक है, this is called as basically edge effect. ठीक है, दैट मींस कि दो इकोसिस्टम जहां पे मिल रहे हैं वो जगह पे नंबर ऑफ स्पीसीज जो है वो ज्यादा मिलती हैं। क्यों? बिकॉज यहाँ पे जो है बेटर नीशेज बिल्ड होते हैं, जो ज्यादा अच्छे नीश जो है बिल्ड हो सकते हैं, एंड ज्यादा क्योंकि दो इकोसिस्टम मिल रहे हैं तो लाइक खाना भी जो है वाइड वैरायटी का आपको ऑर्गेनिज्म या फूड चेन मिलेगी, एंड सिमिलरली इन्वायरमेंट भी अलग अलग काफी वाइड वैरायटी का मिल रहा है, तो यहाँ पे नंबर ऑफ स्पीसीज जो है वो ज्यादा देखने को मिलती हैं। ठीक है जी, एज इफेक्ट बोलते हैं इसको। और यहाँ पे जो स्पीशी मिलते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, they are called as edge species. ठीक है जी, क्या बोलते हैं, edge species. Example edge species का मोस्टली एम्फीबियंस जो हैं, ठीक है जी, एम्फीबियन जो हैं दे आर, या फिर रेप्टाइल्स जो हैं they are part of edge species. ठीक है, ये एज में आपको देखने को मिलते हैं mostly amphibian and also some bird की कैटेगरीज है ना, जैसे एम्फीबियंस आपका जैसे फ्रॉग हो गया आपका, ठीक है जी, frog is an big example. Then उसके बाद turtle is a big example आपका। बर्ड्स में एनी टाइप ऑफ बर्ड जो जो आपके पानी से रिलेटेड है वो जो है दे आर बिग एग्जाम्पल। जैसे स्वान है, बर्ड है, this is also an example of it. Reptiles में स्नेक जो है it is a big example of edge species. ठीक है जी, और बहुत सारी स्पीसीज हैं बट लाइक मैं uh, खुद इतनी ज़्यादा स्पीसीज के बारे में नहीं जानता, तो all I am saying is I am giving a broad understanding कि किस तरह की स्पीसीज आपको देखने को मिल सकती हैं यहाँ पे। ओके जी, yes, so this is basically your edge effect. ठीक है कि नहीं। फिर हम लोग एक और इंपॉर्टेंट फिनोमिना के बारे में बात करते हैं, वो है इकोलॉजिकल सक्सेशन। ठीक है जी, इकोलॉजिकल सक्सेशन। अब बेसिकली ये इकोलॉजिकल सक्सेशन होता क्या है ना, इसको पिक्चर को भी मत ध्यान दो, इसको आप बेसिकली इस तरह समझो, हम लोग जो है किसी इकोसिस्टम में, लाइक अगर ये कोई एक्स इकोसिस्टम है, इसमें हम देखते हैं कि जो स्पीसीज हैं, जो स्पीसीज आपको यहाँ पे मिल रही हैं, ये कांस्टेंट नहीं होती हैं।
ठीक है, दे आर नॉट कांस्टेंट, ये कंसिस्टेंटली क्या होती है, चेंज हो रही होती हैं, कंसिस्टेंटली चेंज होती है। एक स्पीसी जो है वो दूसरी स्पीसी को आने देती है, दूसरी स्पीसी तीसरी स्पीसी को आने देती है, और ऐसे कंटिन्यूसली हम लोग क्या देखते हैं, स्पीसीज का आना जाना जो है हम लोग देखते रहते हैं और इकोसिस्टम में कंटिन्यूसली हम लोग बदलाव देखते हैं अनटिल एक क्लाइमैक्स इकोसिस्टम बनता है। ठीक है जी, तब तक हम लोग देखेंगे इसे जब तक एक क्लाइमैक्स इकोसिस्टम बनेगा और उसमें जो है कंपैरेटिवली स्पेस स्टेबल आपको स्पीसीज जो है देखने को मिलेगी, जो कि काफी लंबे टाइम तक यहाँ पे रहेंगी। ठीक है जी, इसको हम क्या कहते हैं, इकोलॉजिकल सक्सेशन बोलते हैं कि एक स्पीशी ए वो जो है दूसरी स्पीशी बी को जगह देती है, बी जो है सी को जगह देती है, सी डी को जगह देती है, अनटिल एक ऐसी स्पीशी और एक ऐसा इकोसिस्टम बन जाए जो कि क्या हो, स्टेबल हो और लाखों लाखों साल अगर कोई हम लोग आर्टिफिशियल चेंजेस नहीं कर रहे तो लाखों लाखों साल जो है वो यहाँ पे स्टेबल पड़ी हुई है। ठीक है, अब इसका बेस्ट एग्जांपल दो तरह के होते हैं बेसिकली इकोलॉजी इकोसिस्टम जो सक्सेशन होते हैं, इकोलॉजिकल सक्सेशन। एक होता है प्राइमरी सक्सेशन, एक होता है सेकेंडरी सक्सेशन। ठीक है जी, प्राइमरी सक्सेशन मीन जो बिल्कुल जो है बेयर, यहाँ पे कोई इकोसिस्टम नहीं है, बेयर बिल्कुल आ, कोई ऐसी कंडीशन भी नहीं है इकोसिस्टम बनने की, बिल्कुल एक बेयर बैरन लैंड में होता है। ठीक है, जो बिल्कुल उजाड़ जगह में होता है, जैसे कि एक पत्थर है, है ना, अभी अभी जैसे अभी वोल्केनो इरप्ट हुआ और वहां से फ्रेश जो है लावा जो है वो सॉलिडिफाई हुआ, रॉक्स बनी है अभी, तो इस जगह पे जो है अभी क्या है, बिल्कुल सक्सेशन हुआ नहीं, कोई इकोलॉजिकल कम्युनिटी आई नहीं, कोई स्पीसी आई नहीं, तो इसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे, this is called as primary succession. ठीक है जी, सेकेंडरी सक्सेशन के बारे में अभी बात करता हूं आपके। ठीक है जी, प्राइमरी सक्सेशन भी दो तरह का होता है, एक होता है लैंड के ऊपर, ठीक है जी, जिसे हम ज़ेराक बोलते हैं, और एक होता है पानी के ऊपर जिसे हम लोग हाइड्रार्क बोलते हैं। ठीक है जी, जैसे अभी अभी जो है एक नदी बनी है या एक पॉन्ड बना है, यहाँ पे पहले कोई पॉन्ड एग्जिस्ट नहीं करता था, अभी अभी यहाँ पे एक पॉन्ड बना है, तो इवेंचुअली यहाँ पे जो सक्सेशन होगा उसे हम लोग हाइड्रार्क बोलते हैं। ठीक है कि नहीं। एनीवेज, सो यहाँ पे देखो नीचे जो है मैंने आपको एक एग्जांपल दे रखा है, this is an example of xerarch succession. इसमें क्या हुआ देखो, यहाँ पे पहले बेरन रॉक्स होती थी, है ना, बिल्कुल ऐसे बैरन रॉक्स थी यहाँ पे, और यहाँ पे क्या हुआ, बिल्कुल जैसे अभी मान लो वोल्केनिक इरप्शन हुआ और वहां से रॉक्स जो है अभी निकली हैं, तो बेरन रॉक है, बेयर रॉक है यहाँ पे। और यहाँ पे सबसे पहले क्या होगा, क्योंकि धूप बड़ी पड़ रही है, गर्मी बड़ी पड़ रही है, कोई नीचे सॉइल बनी नहीं है, ना सॉइल में न्यूट्रिशन नहीं है, सिंपली रॉक्स है यहाँ पे। तो ऐसी जगह में जो है क्या होगा, ऐसी जगह में पहले सबसे हार्डी स्पीशीज जो इस सब चीज़ को सह सकती हैं वही तरह की स्पीशीज यहाँ पे आएंगी। सबसे पहले जैसे कौन से आते हैं, लिकन्स आते हैं। ठीक है जी, लिकन्स जो है काई बेसिकली जिसे हम बोलते हैं, वो इस तरह से पत्थर के अंडर ग्रोथ एरिया या फिर शेडी एरियाज में या छांव वाले एरियाज में जो है पहले पनपेंगी और जो है धीरे धीरे क्या करेंगी, वो बेसिकली यहाँ पे कब्जा करेंगी या फिर इन्वेजन करेंगी। ठीक है जी, हार्डी स्पीशीज होती हैं, मर भी जाती है बट बड़ी जल्दी रिप्रोडक्टिव होती हैं, मतलब बहुत जल्दी जो है ग्रो कर जाती हैं और दोबारा ग्रो कर जाती हैं, और इवन धूप या छांव दोनों चीजें सह लेती हैं, लेकिन ठीक है, इस तरह की स्पीशीज को हम लोग क्या बोलते हैं, they are called as hardy species.
क्या बोलते हैं उनको हम लोग? हार्डी स्पीशीज बोलते हैं, या इन्हें हम पायोनियर स्पीशीज भी बोलते हैं। क्यों? बिकॉज ये इन्होंने अभी अभी जो है क्या किया है, यहाँ पे स्टार्ट की है चीज को, ठीक है कि नहीं। पायोनियर स्पीशीज या फिर हार्डी स्पीशीज आपको इसको हम लोग बोल देते हैं। ओके, देन इसके बाद जो है हम लोग क्या देखते हैं, वंस ये हार्डी स्पीशीज आती हैं क्या करते हैं, धीरे धीरे ये ऑर्गेनिक जो है, जो आपका ऑर्गेनिक वेस्ट है वो बनाएंगी और धीरे धीरे जो है सॉइल की फॉर्मेशन करना स्टार्ट करेंगे। कैन यू सी यहाँ पे सॉइल की फॉर्मेशन हो रही है, धीरे धीरे जो है सॉइल की फॉर्मेशन स्टार्ट होती है। सॉइल की फॉर्मेशन स्टार्ट होती है तो क्या हुआ, ये लाइकन्स जो है, देन उसके बाद हम लोग क्या देखते हैं, दूसरी स्टेज आती है, लाइकन्स जो है स्मॉल प्लांट्स, छोटे छोटे प्लांट्स हैं, ये घास है, इसको जो है जगह देती है, ठीक है कि नहीं। घास पनपनी स्टार्ट होती है, इससे क्या होता है और जो है रेट ऑफ डिकम्पोजिशन होता है, ऑर्गेनिक जो है वो वेस्ट बनना स्टार्ट होता है और सॉइल की जो प्रोफाइल है वो थिक होने लग जाती है, ठीक है जी। उसके बाद स्मॉल लिकिंग्स के बाद आती हैं पेरेनियल हर्ब्स, ठीक है, जो सारा साल जो है घास बनी रहती है वहाँ पे, वो आती हैं पेरेनियल हर्ब्स, श्रब्स, इस तरह की जो है झाड़ी झाड़ फूक इस तरह की बनने लग जाती हैं। और यहाँ पे जो है जानवर आना स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे बरिंग एनिमल्स आ जाते हैं, जैसे कि अर्थवॉर्म्स हो गए आपके या रैबिट्स हो गए, इस तरह के जो है जानवर आने स्टार्ट होते हैं। एंड इवेंचुअली इससे क्या होता है, इकोसिस्टम डेवलप होना स्टार्ट होता है। उसके बाद जो है देखो आप देख रहे हो सॉइल जो है प्रोफाइल वो थिक होता जा रहा है एंड यहाँ पे हम लोग बड़ी बड़ी घास या फिर इस तरह के शेड इनटॉलरेंट ट्रीज, मीन्स आपका जो प्रॉपर सनलाइट को सह सकते हैं उस तरह के पेड़ बनने स्टार्ट होते हैं, ठीक है जी। और देखो रेट ऑफ जो आपका वेदरिंग है, सॉइल फॉर्मेशन है, डिकम्पोजिशन है, ये सारा इंक्रीज हो रहा है एंड विद टाइम जो है आपको एक स्टेबल शेड टॉलरेंट ट्रीज देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे आपको क्लाइमेक्स कम्युनिटी देखने को मिलेंगे, जैसे कि हिरन देखने को मिलेंगे या फिर टाइगर्स जो हैं ये देखने को मिल रहे हैं, ठीक है जी। तो ये स्टेजेस हम लोग देखते हैं एक स्टेज से दूसरी स्टेज, एंड इनको हम लोग क्या कहते हैं, बेसिकली सिरल स्टेजेस बोलते हैं, ठीक है, S C R E L seral stages बोलते हैं। और ये सिरल स्टेजेस में जो आपको स्पीसीज देखने को मिलती है इन्हें हम क्या बोलते हैं, इन्हें हम लोग सिरल स्पीशीज बोल देते हैं, ठीक है जी। ये बेसिकली टेम्परेरी स्पीशीज होती हैं, एक स्पीशी के बाद दूसरी स्पीशी आती रहती है अंटिल ये जो है क्लाइमेक्स यहाँ पे कम्युनिटी बनती है, ठीक है जी। क्लाइमेक्स कम्युनिटी, यहाँ पे जो इकोसिस्टम वो स्टेबल होता है, प्रोडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा हाई होती है एंड बेसिकली इस करके हम लोग एक स्टेबल और वाइब्रेंट इकोसिस्टम यहाँ पे देख पाते हैं, ठीक है। तो ये होता है आपका इकोलॉजिकल सक्सेशन। इसमें आपको ये याद रखना है कि पायनियर स्पीशीज कौन सी होती है, जैसे लिकन्स होती हैं और सेरल स्टेजेस ये क्या चीज़ें होती हैं। सिमिलर चीज़ जो है वो हाइड्रार्क में भी होती है, बट हाइड्रार्क जो है वो कहाँ पे होता है आपका, पानी में होता है, ठीक है जी। आप यह देखोगे पानी में जो है अभी कुछ भी नहीं पनपा हुआ है, धीरे धीरे यहाँ पे जो है जो है रूटेड हाइड्रोफाइट्स, हाइड्रोफाइट्स पानी में रहने वाले जो है आपको प्लांट देखने मिलते हैं, सॉइल का फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। देन थोड़े थोड़े करके आपको जो है कोस्टल उसमें आपको प्लांट देखने को मिलेंगे धीरे धीरे, एंड धीरे धीरे क्या होगा, मिट्टी इतनी हो जाएगी कि पानी जो है बहुत कम रह जाएगा एंड यहाँ पे जो है हम लोग क्या देखेंगे, धीरे धीरे आपका प्रॉपर जो है वही जो पेरेनियल श्रब्स हैं, घास हैं या फिर शेड टॉलरेंट ट्रीज हैं, इनटॉलरेंट ट्रीज हैं, एंड then eventually आपका जो है इस तरह के जंगल देखने को मिल जाएंगे, ठीक है कि नहीं। सो आई होप ये जो है आपको लग रहा है समझ में, this is basically called as hydrarch, ठीक है जी, हाइड्रार्क एंड जेरार्क। अब कई कई बार क्या होता है, इस तरह मान लो इस तरह की क्लाइमेक्स कम्युनिटी बनी हुई है, इस तरह की क्लाइमेक्स कम्युनिटी बनी हुई है आपकी, और ये इस तरह के बड़े बड़े घने जंगल देखने मिल रहे हैं, और यहाँ पे क्या हुआ, लेटस से आग लग गई है ना, लेटस से यहाँ पे जो है जंगल में आग लग गई है, या फिर आ, किसी कारणवश जो है जैसे कि कोई नेचुरल डिजास्टर आ गया, भूकंप आ गया या आग लग गई, ठीक है ना, उसके कारण क्या हुआ, ये सारा जो है जंगल खाक हो गया जल के। अब देखो यहाँ से जो सक्सेशन स्टार्ट होगा इसको हम लोग क्या कहते हैं, सेकेंडरी सक्सेशन बोलते हैं, ठीक है नहीं, सेकेंडरी सक्सेशन बोलेंगे। सेकेंडरी क्यों बोलेंगे, बिकॉज यहाँ पे देखो सॉइल की प्रोफाइल ऑलरेडी बनी हुई है, सॉइल में ऑर्गेनिक जो मिनरल्स हैं वो आपको ऑलरेडी मिलते हैं, काफी रिच प्रोफाइल है। तो इसको जो है जब ये दोबारा स्टार्ट होगा, दोबारा कहाँ से स्टार्ट होता है, ये इस स्टेज से होता है, पेरेनियल ग्रासेस या श्रब्स वाले स्टेज से, एंड धीरे धीरे जो है बड़ी ही जल्दी ये इकोसिस्टम डेवलप हो जाता है अपनी क्लाइमेक्स कम्युनिटी की तरफ, ठीक है जी। ये चीज होने में, जो मैंने ये चीज दिखाई होने में, इसमें जो है लाइक हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग जाते हैं, लाइक आपका अराउंड से दो सौ, ढाई सौ, तीन सौ साल लग जाएंगे। बट जो आपका ये सेकेंडरी सक्सेशन होने में, इसमें जो है आपको हार्डली हार्डली जो है पचास से सौ साल लगते हैं, लाइक फिफ्टी ईयर्स में बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, फिफ्टी ईयर्स तक आते आते आपको दोबारा जो है ये इकोसिस्टम डेवलप होता दिख जाता है, ठीक है कि नहीं। So this is basically your what, this is your secondary succession. तो याद होना चाहिए आपको प्राइमरी सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन, ये क्या चीज होती है, ठीक है। So this is our biotic community, ठीक है। जो बायोटिक या बायोलॉजिकल कम्युनिटी जो मैंने आपको बतानी थी उसमें कुछ कंसेप्ट बताने थे, ये जो है वो कंसेप्ट हैं आपके, ठीक है जी। तो आपको पता होना चाहिए कीस्टोन स्पीशी क्या होती है, इंडिकेटर स्पीशी क्या होती है, आपका जो है पायनियर स्पीशी क्या होती है, आपको सक्सेशन क्या होता है, ये सारी चीज़ों का ब्रॉडली आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग अपने बायोटिक कम्युनिटी के ऊपर, जो आपको क्या देखने को मिलता है, बेसिकली दिस इज इकोसिस्टम देखने को मिलता है, ठीक है जी। इकोसिस्टम क्या है, it is that functional unit. वो फंक्शनल यूनिट जब हम बेसिकली इकोलॉजी के बारे में बात करते हैं, एनवायरनमेंट के बारे में बात करते हैं, तो हम एक्चुअली एक इकोसिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं, जहां पे बायोटिक कम्युनिटी वो क्या कर रही है, बायोटिक कम्युनिटी जिसे हम लोग बायोटिक फैक्टर बोल देते हैं, वो किसके साथ इंटरेक्ट करती है, ए बायोटिक फैक्टर के साथ या फिर अपने फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ इंटरैक्ट करती है, ठीक है कि नहीं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आर्थर टैंसले ने जो है इसको कॉइन किया था नाइनटीन थर्टी फाइव में, इकोसिस्टम एज अ टर्म को कॉइन किया था। और बहुत प्रकार के इकोसिस्टम हो सकते हैं। टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम्स होते हैं, एक्वेटिक इकोसिस्टम। टेरेस्ट्रियल मीन जो ज़मीन के ऊपर देखने मिलते हैं, जैसे कि सवानाज या फिर ग्रासलैंड इकोसिस्टम हो सकता है आपका। ट्री तक एक इकोसिस्टम होता है, एक कल्ला पेड़ भी जो है इकोसिस्टम बना सकता है। अपना सॉरी आपका फॉरेस्ट इकोसिस्टम हो सकता है आपका, ठीक है जी। बहुत तरह के इकोसिस्टम हो सकते हैं, डेजर्ट इकोसिस्टम हो सकता है आपका, बड़े तरह के इकोसिस्टम्स हो सकते हैं। सिमिलरली एक्वेटिक इकोसिस्टम्स होते हैं आपके। Aquatic ecosystems can be pond ecosystem, river ecosystem, आपका जो है जो बेसिकली मार्शी इकोसिस्टम हो सकता है, ठीक है जी, कोस्टल इकोसिस्टम हो सकता है, बड़े सारे तरह के जो है वाटर इकोसिस्टम्स हो सकते हैं, ठीक है कि नहीं, अंडरस्टूड। सो ये जो है बेसिकली क्या है आपका इकोसिस्टम, अलग अलग प्रकार के इकोसिस्टम थे। इसमें भी हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट सिस्टम्स पढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट aspects पढ़ते हैं। इकोसिस्टम बेसिकली क्या हो रहा है, देखो बेसिकली जो बायोटिक कम्युनिटी है इसमें क्या कर रही है, फिर से बता रहा हूं मैं आपको। बायोटिक कम्युनिटी यहाँ पे फिजिकल इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करती है, ठीक है। तो इससे कुछ फंक्शंस निकल के आते हैं जो इकोसिस्टम मस्ट परफॉर्म वहां पे जो है होने ही होने चाहिए, नहीं तो एक ये सारा जो सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा। पहला जो सिस्टम होता है that is what, that is productivity, कि एक सिस्टम में जो इकोसिस्टम में प्रोडक्टिविटी निकल के आनी चाहिए, ठीक है जी। सेकंड इको सेकंड चीज इज डीकम्पोजिशन, ठीक है जी। प्रोडक्टिविटी के बाद आता है डीकम्पोजिशन, मीन जो वहां पे प्रोडक्टिविटी हो रही है, जो वहां पे बेसिकली बायोमास बन रहा है, उसका जो जब वो मरता है या उसका जो है वेस्ट प्रोडक्ट निकलते हैं, उसका जो है ब्रेकडाउन होना चाहिए ताकि इकोसिस्टम कोई भी न्यूट्रिएंट्स को लेफ्ट ओवर ना करे, तो डीकम्पोजिशन होता है, ठीक है जी। Then is energy flow. Energy किस तरह से हम लोग देखते हैं सिस्टम में फ्लो हो रही है, इकोसिस्टम में कैसे फ्लो करती है, और न्यूट्रिएंट्स जो है वो कैसे साइकिल होते हैं। ये जो है चार वेरी वेरी इंपॉर्टेंट aspects, अगर एक इकोसिस्टम निभा पाता है तो वो बैलेंस में रहता है, एंड इस तरह से जो है आपको देखने को मिलता है, ठीक है। बात करते हैं एक एक करके, एक एक करके इन चीजों के ऊपर आते हैं हम लोग। सबसे पहले जो है प्रोडक्टिविटी है, ठीक है। आप इसको ना मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूं, उसके तहत हम लोग इसे बात करते हैं। तो दिस इज दैट पिक्चर. आप अगर इस पिक्चर को देख पा रहे हो तो इसमें मैं जो है आपको सारे कंसेप्ट्स बताने लगा हूं। प्रोडक्टिविटी, ठीक है जी, प्रोडक्टिविटी बताऊंगा मैं आपको यहाँ पे, देन उसके बाद डीकम्पोजिशन भी बताऊंगा आपको, आपको जो है आपका बेसिकली जो एनर्जी फ्लो है इसको भी बताऊंगा, एंड जो आपका न्यूट्रिएंट साइकिलिंग है इसको इसको भी बताने की कोशिश करूंगा, और इसके साथ ट्रॉफिक लेवल्स या फूड चेन, ये सब चीज़ें बात करता हूँ, ठीक है जी। बड़ी ध्यान से सुनना इसको, दिमाग जो है, दिमाग और जो ध्यान है वो सारा इधर केंद्रित होना चाहिए, ठीक है। सो, सबसे पहले हम लोग ये सारे कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे। ध्यान से समझो इकोसिस्टम में हो क्या रहा है। देखो सारी एनर्जी जो है, अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है हमारा, दैट इज our सन, ठीक है। सन से जो है एनर्जी वो आती है और वो जो है इकोसिस्टम में यूज होती है, वही एनर्जी सारे इकोसिस्टम में घूम रही है, ठीक है। अब इवेंचुअली मैं आपको एनर्जी फ्लो बता रहा हूं कैसे होगा, ठीक है जी। मोस्ट ऑफ जो सन की हीट है वो क्या, वो सन की हीट है वो क्या आता है, वो लाइक सराउंडिंग्स में चली जाती है, इको अपना आ, कुछ रिफ्लेक्ट हो जाएगी, है ना, आ, अपना एल्बेडो के थ्रू रिफ्लेक्ट हो जाती है, या कुछ जो है एटमॉस्फेयर एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जो बायोटिक कम्युनिटीज हैं, जो जीवन है, इकोसिस्टम है, वहां पे सिर्फ एक परसेंट जो है सनलाइट वो ही एब्जॉर्ब हो पाती है, ठीक है जी। अगर सन जो है लेटर से हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है जी, आपका हंड्रेड थाउजेंड जूल्स के आसपास में ये एनर्जी फेंक रहा है, तो इसका एक परसेंट कितना हो गया, हंड्रेड थाउजेंड का एक परसेंट कितना हो गया, let us say this is thousand joules, ठीक है जी। सो थाउजेंड जूल जो है वो ही यहाँ पे क्या होगा, वो यहाँ पे आ, आ, आपका जो है कंज्यूम हो रहा है, या यहाँ पे जो है प्लांट्स उसे यूज कर पा रहे हैं in the form of photosynthesis, ठीक है जी। प्लांट करते हैं ना फोटोसिंथेसिस से क्या करेंगे, सन की लाइट को यूज करके फोटोसिंथेसिस करके केमिकल बनाते हैं, केमिकल एनर्जी बनाते हैं in the form of in the form of glucose, ठीक है जी। सो यहाँ पे देखो जो भी ये एनर्जी बना रहे हैं उस कुछ एनर्जी जो है वहीं पे आपको देखने को मिल रही है, ठीक है जी। ये एनर्जी को लेके प्लांट बड़ा होगा, प्लांट जो है एक बड़ा पेड़ बन जाएगा, लेट अस से हजार किलो का ये पेड़ बन गया है, हजार किलो का, ठीक है जी। तो ये क्या चीज है, ये जो है this is called as primary productivity. ये कितनी एनर्जी लेके सन से, कितनी एनर्जी लेके कोई एक पर्टिकुलर लेवल में कितना एनर्जी जो है वो स्टोर हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। दो तरह की होती है, जब स्टार्टिंग के लेवल पे ये काम होता है तो इसे हम क्या कहते हैं, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, और इसके बाद फर्दर जो है इस लेवल से जो अब एनर्जी आगे ट्रांसफर होती है उसे हम लोग सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं, ठीक है जी। सो ये this is what, this is primary productivity, और this is in the form of what, in the form of biomass, ठीक है जी। बायोमास के फॉर्म में है ना, लाइक धूप ले रहे हैं, जंगल बन रहे हैं, तो जंगल क्या है, वो आपका बायोमास है, ठीक है। इसे हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहते हैं। ओके, अब इस लेवल से हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है जी। अब इस लेवल में देखो क्या होगा, ये पेड़ के पत्ते टहनियां झड़ेंगी, ये सब जो है क्या करेंगे, ये जो है डिट्रीटस बनाएंगी। डिट्रीटस क्या होता है, बेसिकली ऑर्गेनिक वेस्ट बनाएंगी, ठीक है कि नहीं। सिमिलरली ये प्लांट्स रेस्पिरेशन भी करेंगे, कुछ एनर्जी जो है इनकी रेस्पिरेशन में भी लॉस होगी। ये रेस्पिरेशन के लॉसेज जो है कंपैरेटिवली कम होते हैं इस स्टेज पे, लाइक अराउंड टेन परसेंट के आसपास में यहाँ पे रेस्पिरेशन के लॉसेज आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है जी। उसके बाद ये एनर्जी जो है एक लेवल से दूसरे लेवल पे जाती है, ठीक है कि नहीं। यहाँ पे देखो इस पत्तों के ऊपर कीड़े लगेंगे तो ये कीड़े जो हैं इस पत्तों को खा रहे हैं। प्राइमरी जो बायोमास है, प्राइमरी क्रॉप्स है या प्राइमरी जो है एस्पेक्ट है, उनसे एनर्जी ले रहे हैं, ठीक है जी। और ये कितनी ट्रांसफर होती है, जनरली सिर्फ टेन परसेंट एनर्जी ही ट्रांसफर होती है। तो यहाँ पे जो है कितनी एनर्जी पहुंची, हंड्रेड जूल एनर्जी पहुंची, हजार से जो है सौ जूल एनर्जी पहुंची इस लेवल पे। और इस लेवल को हम लोग क्या कहते हैं, they are called as primary consumers, ठीक है जी। क्या बोलते हैं ना, प्राइमरी कंज्यूमर बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स बोलते हैं, ठीक है कि नहीं, primary producers and primary consumers. अब देखो यहाँ पे हंड्रेड जूल एनर्जी पहुंची, कुछ एनर्जी जो है यहाँ पे भी क्या होगी, एसिमुलेट हो जाएगी, कीड़े जो हैं वो धीरे धीरे ग्रो करेंगे, बड़े करेंगे, इनका भार बढ़ेगा। यहाँ पे भी आपको क्या देखने को मिलेगी, प्रोडक्टिविटी देखने को मिलेगी। हर लेवल में हम लोग थोड़ा थोड़ा एक्यूमुलेशन देखते हैं और इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी के बाद जो आती है this is called as secondary productivity. ठीक है जी, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। हर लेवल में कुछ ना कुछ वेट आपको देखने को मिलेगा, कुछ ना कुछ एनर्जी जो है वो स्टोर होने को देखने को मिलती है। इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग स्टैंडिंग क्रॉप भी बोल देते हैं। ठीक है, जैसे कि ये मैंने आपको बताया ना, बायोमास हंड्रेड थाउजेंड किलो का पेड़ बन गया, तो that is what, that is the standing crop. ठीक है कि नहीं, इतना समझ में आया। So primary productivity and secondary productivity ये आपको देखने मिलती है। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी आपको प्रोड्यूसर्स में, और उसके बाद जो है जो भी लेवल आते हैं कंज्यूमर्स के, उनको हम लोग क्या कहते हैं, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं, उन सबको सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। अब सिमिलरली देखो इस कीड़े को कौन खाएगी, छोटी बर्ड खाएगी। इस छोटी, अब इस, इस स्टेज में जो है कीड़े वाली स्टेज में जो पहली प्राइमरी कंज्यूमर वाली स्टेज है, यहाँ पे हीट के लॉसेज जो है बढ़ जाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे हम लोग देखेंगे ये स्टेजेस या ये लेवल बढ़ते हुए इन लेवल्स में जो है कंप्लेक्सिटी भी बढ़ जाएगी। कंप्लेक्सिटी मींस जो बॉडी है उसकी कंप्लेक्सिटी इंक्रीज हो जाएगी। इंक्रीज होने के कारण इनको जो है ज़्यादा एनर्जी चाहिए जीवित रहने के लिए, तो ज़्यादा हीटिंग जो है लॉस होंगे या रेस्पिरेशन लॉस होंगे। तो this amount to around thirty percent. ठीक है जी, स्टार्ट होगा थर्टी परसेंट के साथ, एंड then इसके बाद जो है एनर्जी पहुंची कितनी, दस परसेंट एनर्जी पहुंची आगे। ठीक है, हर जो लेवल है इससे एक एक करके हम लोग देखते हैं सिर्फ दस परसेंट एनर्जी ही वापस आगे पहुंच रही है। यहाँ पे कितनी एनर्जी पहुंची, टेन जूल्स के आसपास में एनर्जी पहुंची। ठीक है जी, अब ये बर्ड और ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, ये भी क्या होंगे, इनकी भी मौत होगी, ये भी जो है ऑर्गेनिक वेस्ट प्रोड्यूस करेंगे, सब जो है क्या हो रहा है, ये in the form of detritus निकल के आ रहा है। ठीक है जी, detritus, detritus means organic waste. ठीक है जी, अब ये बर्ड भी जो है क्या करेगी, ये और ज्यादा कॉम्प्लेक्स है तो और ज्यादा रेस्पिरेट करेगी। यहाँ पे रेस्पिरेशन के लॉसेस जो है फोर्टी परसेंट से भी ऊपर पहुंच जाते हैं, एंड अब जो है सिर्फ दस परसेंट और एनर्जी छन के जो है अपने लास्ट लेवल पे पहुंचती है। ये जनरली कौन होते हैं, एपेक्स प्रेडेटर्स होते हैं। ठीक है, सबसे ऊपर रहने वाले जानवर होते हैं, प्रेडेटर्स होते हैं। और यहाँ पे देखो सिर्फ कितनी एक जूल ही एनर्जी पहुंच पा रही है। तो आप देख रहे हो कि बहुत ही कम एनर्जी जो है आगे ट्रांसफर होती है, और इनके रेस्पिरेशन लॉसेस भी बहुत ज्यादा हैं, सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट तक रेस्पिरेशन लॉसेस हो सकते हैं, क्योंकि ये जो जानवर हैं basically they are very very complex और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है, कॉम्प्लेक्स मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है, जिसके कारण ये जानवरों को ज़्यादा रेस्पिरेशन करनी पड़ती है। ठीक है कि नहीं। सो बेसिकली आप देख रहे हो हर एक लेवल में क्या हो, ये, ये मैंने हर एक लेवल दिखाया है, क्या आप देख पा रहे हो? This is level of primary producer, this is primary consumer, this is secondary consumer, this is tertiary consumer, है ना। तो ये जो लेवल्स हैं इनको हम लोग क्या बोलते हैं, basically they are called as trophic levels. ठीक है जी, एक इकोसिस्टम में हम लोगों को क्या देखने मिलते हैं, फूड सोर्स के हिसाब से, एनर्जी की ट्रांसफर के हिसाब से कुछ लेवल देखने में मिलते हैं, जिन्हें हम लोग ट्रॉफिक लेवल्स बोल देते हैं। ये ट्रॉफिक लेवल्स में जो है हम लोग क्या देखते हैं, आपको प्रोडक्टिविटी देखने को मिलती है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी देखने को मिलती है, स्टैंडिंग क्रॉप देखने को मिलता है। और जैसे जैसे इस लेवल, एक लेवल से दूसरी लेवल, एक लेवल से ऊपर हायर लेवल पे जाते हैं हम लोग, वहां पे जो एनर्जी का ट्रांसफर है वो क्या होता है, कम होता रहता है। यहाँ पे कितना था, हजार जूल के आसपास में, यहाँ रह गया सौ जूल, यहाँ पे रह गया टेन जूल्स एंड यहाँ पे रह गया सिर्फ वन जूल। तो तभी जो है अगर आप नंबर्स की बात करोगे, है ना, नंबर्स की बात करो तो यहाँ पे आपको बहुत ज्यादा नंबर्स देखने को मिलेंगे, कम हो गए नंबर्स, बहुत कम हो गए नंबर्स एंड then बहुत ही ज्यादा कम हो गए नंबर्स। तो एपेक्स में कौन, एक या दो ही प्रेडेटर्स होते हैं और इसके अलावा आपको लोग जानवर जो है देखने को नहीं मिलते। तो ये क्या है बेसिकली, ये जो है एनर्जी फ्लो मैंने आपको बताया, this is how energy is flowing in the system. ठीक है जी, प्रोडक्टिविटी आपको समझ में आई कि जैसे जैसे एनर्जी हर हर एक सिस्टम से निकलती है, हर एक लेवल से निकलती है, तो वहां पे जो है कुछ एनर्जी स्टोर हो जाती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। प्राइमरी प्रोड्यूसर्स के लेवल पे इसे हम कहते हैं प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। सेकंड बाकी जो लेवल पे उसे हम लोग क्या कहते हैं, सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी। ठीक है जी, सो तीन चीजें मैंने आपको बताई हैं यहाँ पे, प्रोडक्टिविटी बता दिया मैंने, यहाँ पे एनर्जी का फ्लो मैंने आपको बता दिया। तीसरी चीज मैं अब आपको बताने लगा हूं वो है न्यूट्री सॉरी वो है दैट इज योर डीकम्पोजिशन. ठीक है जी, अब देखो यहां से भी ऑर्गेनिक हर एक लेवल से, हर एक ट्रॉफिक लेवल से क्या आ रहा है, ऑर्गेनिक वेस्ट आ रहा है। ठीक है जी, ये कीड़े बर्ड ये मरेंगी या इनका ऑर्गेनिक वेस्ट होगा या फिर पत्ते झड़ेंगे, ये सारा जो है क्या मिलकर बनाते हैं, दे डेट्रिटस बनाते हैं। ठीक है जी, ऑर्गेनिक वेस्ट बनाते हैं। कुछ ऑर्गेनिक वेस्ट जो है वैसे ही सड़ जाता है, बेसिकली धूप पड़ेगी बारिश पड़ेगी तो जो इस पे क्या होता है, इस पे बेसिकली माइक्रोब्स काम करते हैं। ठीक है जी, माइक्रोब्स इस पे काम करना स्टार्ट करते हैं या जो बाकी जानवर है वो इस पे काम करते हैं, जैसे जिन्हें हम लोग बेसिकली सेप्रो बेसिकली डेट्रिटस एनिमल्स बोलते हैं, जैसे कि आपका केंचुए हो गए या फिर आपका जो है अर्थवॉर्म्स हो गए या फिर मैगट्स हो गए, इस तरह के जानवर आपको देखने को मिलते हैं। वो क्या करते हैं, इस डिट्रिटस को ब्रेक डाउन करते हैं और ये ब्रेक डाउन होने के बाद जो है इन्हें सिंपलर कंपाउंड्स में जो है ब्रेक कर देते हैं, जो कि देन फर्दर या तो प्लांट्स ले लेते हैं या जो है वो ब्रेक डाउन होके वो दोबारा जो है एटमॉस्फेयर में जहां से भी वो न्यूट्रिएंट्स आए होते हैं वो वहां चले जाते हैं। ठीक है, इस तरह से हम लोग यहाँ पे न्यूट्रिएंट साइकिलिंग देखते हैं डीकम्पोजिशन में। ठीक है जी, डीकम्पोजिशन में बेसिकली प्रोसेसेस कौन कौन से होते हैं। पहला प्रोसेस होता है आपका फ्रेगमेंटेशन। ठीक है जी, फ्रेगमेंटेशन मीन जो डेट्रिटस है इसका धीरे धीरे जो है टूटना, ये ब्रेकडाउन होता है, फिजिकल ब्रेकडाउन होता है इसका, मींस इसको जो है सिंपलर सब्सटेंसेस में ब्रेक किया जाता है। जनरली कौन करता है इनको, इनको कीड़े करते हैं, या तो माइक्रोब्स करेंगे इसको, ठीक है जी, माइक्रोब्स इन्हें खाएंगे और ब्रेकडाउन करेंगे, या फिर जैसे अर्थवॉर्म्स हैं इस तरह के जो है जानवर इन्हें करते हैं, खाते हैं और इनका ब्रेकडाउन कर देते हैं। ठीक है जी, इसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ जो इसके न्यूट्रिएंट्स है वो सॉइल में चले जाएंगे, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, this is called as leaching. Sorry मेरे पीछे ये दिख नहीं रहा होगा, आगे करता हूं। तो this is called as leaching.
ठीक है जी। उसके बाद ये आपका देखो फ्रेगमेंटेशन हो गया, धीरे धीरे टूट गया, अर्थवॉर्म्स और इन सब ने किया। उसके बाद लीचिंग हो गई, ठीक है, ये थोड़ा सॉइल में चला गया। उसके बाद कुछ जो हार्ड सब्सटेंसेस रह जाते हैं जो कि वेदर इतनी, जो ब्रेकडाउन इतनी जल्दी नहीं होते, जैसे कि आ, इस तरह के लाइक बड़े बड़े चंक्स रह गए ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मिनरल्स के जो टूटते नहीं है, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, इन्हें हम लोग ह्यूमस कहते हैं, है ना, जो बेसिकली खाद होती है हमारी। तो ह्यूमस बनता है, इसे हम ह्यूमिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। फिर उसके बाद ह्यूमस भी टूट जाता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, मिनरलाइजेशन। दैट मीन्स ये भी जो है हार्ड सब्सटेंस भी विद टाइम टूट जाता है और अपने कंपाउंड्स में जो है बिखर जाता है, ऑर्गेनिक एंड ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में बिखर जाता है, ठीक है जी। इसको या तो सॉइल दोबारा अपटेक कर लेगी और दोबारा ये न्यूट्रिएंट्स इकोसिस्टम में जो है फ्लो होने लग जाएंगे, या जो है ये जनरली एनवायरनमेंट में वापस चले जाएंगे, ठीक है। So this is basically decomposition, ठीक है। सो आई होप ये आपको आ, समझ में आया होगा प्रोडक्टिविटी, ठीक है जी। Primary productivity means primary producer के लेवल पे, उस ट्रॉफिक लेवल पे जो आ, आपका बायोमास बन रहा है उसे प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, बाकी लेवल पे बनता है उसे सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी बोलते हैं। डीकम्पोजिशन में fragmentation, leaching, catabolism. Catabolism basically ये मैं भूल गया, लीचिंग के बाद क्या होता है, कैटाबॉलिज्म, इसका मतलब break down into simpler substances, है ना। उसके बाद जो नहीं हो पाते उन्हें हम ह्यूमिफिकेशन कहते हैं। देन फाइनली मिनरलाइजेशन होता है। देन इज एनर्जी फ्लो, मैंने आपको बताया, अभी रह गया लास्ट इज न्यूट्रिएंट फ्लो, है ना। अब देखो डीकम्पोजिशन से क्या हुआ, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स बने, ठीक है जी, न्यूट्रिएंट्स बने, या फिर एटमॉस्फेयर से बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स आए, आए कि नहीं आए, या फिर सॉइल से जो है बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स आए। एग्जांपल जैसे कि फास्फोरस सॉइल से आया, न्यूट्रिएंट हवा से कौन से आए, जैसे नाइट्रोजन आया, और न्यूट्रिएंट्स यहाँ पे कौन से आए, बेसिकली डीकम्पोजिशन से आए। अब ये जो न्यूट्रिएंट्स है किस तरह से इन्वायरमेंट में फ्लो करते हैं, ये भी जो है एक इकोसिस्टम का बहुत इंपॉर्टेंट प्ले होता है, ठीक है कि नहीं। अब ये जो आपके न्यूट्रिएंट्स हैं, ठीक है, these nutrients if you can see, दो तरह की न्यूट्रिएंट साइकिल्स होती हैं, इन्हें हम लोग बेसिकली क्या कहते हैं, बायो जियो केमिकल साइकिल्स बोलते हैं, ठीक है जी। क्या बोलते हैं, biogeochemical cycles. Biogeochemical cycle क्या होते हैं, मींस ये जो न्यूट्रिएंट्स है कभी जीवित प्राणियों में होंगे, कभी जो है सॉइल या एनवायरनमेंट एटमॉस्फेयर में होंगे, और ये कंटिन्यूसली क्या करते हैं, जीवन और अजीवित जो, जो वो हैं आपके फैक्टर्स हैं उनके बीच में घूम रहे होते हैं, है ना। जैसे कि कार्बन मेरे अंदर है अभी, तो अगर कभी मैं मर जाऊंगा तो क्या होगा, बेसिकली ये कार्बन जो है उड़ जाएगा, एनवायरनमेंट में चला जाएगा, है ना। तो बेसिकली ये कंटिन्यूसली जो है साइकिल चलता है, इसे हम बायोजियोकेमिकल साइकिल कहते हैं। दो तरह की साइकिल्स होती हैं, एक होती है गैसियस साइकिल, एक होती है आपकी सेडिमेंट्री साइकिल। गैसियस साइकिल आपको जनरली कहाँ पे देखने को मिलेगी, एटमॉस्फेयर या हाइड्रोस्फीयर में देखने को मिलती है। जैसे नाइट्रोजन साइकिल हो गया आपका, हम एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन आता है वो जो है सॉइल में जाएगा, नाइट्रेट्स बनेगा, नाइट्रेट से जो है वो पौधों में जाएगा, एंड पौधों से जो है वो जानवरों में जाएगा। इवेंचुअली जान, जानवर या पौधे मरेंगे तो जो है सॉइल में क्या होगा, जो बैक्टीरिया है उसे नाइट्रोजन, ये नाइट्रेट्स को या फिर जो जानवर की जो ऑर्गेनिक वेस्ट है इसको क्या कन्वर्ट कर देगा, दोबारा नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देगा और दोबारा एटमॉस्फेयर में चला जाएगा, ठीक है जी। सो गैसियस साइकिल होती है और सेडिमेंट्री साइकिल होती है। सेडिमेंट्री साइकिल जो कि न्यूट्रिएंट्स सॉइल से, अर्थ से निकल के आते हैं, जैसे कि लिथो, सॉरी आपका जैसे कि फॉस्फोरस है, ठीक है जी, जैसे फॉस्फोरस है आपका, जैसे कि कैल्शियम है आपका, इस तरह के जो कंपाउंड्स है कहाँ से आ रहे हैं, बेसिकली ज़मीन के नीचे से आ रहे हैं, एंड then ये इकोसिस्टम में जाते हैं और देन उसके बाद कंटिन्यूसली सर्कुलेट करते रहते हैं, ठीक है जी। न्यूट्रिएंट साइकिल में आपको एक टिपिकल एग्जांपल देता हूँ, टिपिकल चार्ट दे देता हूँ, ये चार्ट आपको याद रखना है थोड़ा सा, बहुत इजीली आप इसको जो है समझ लोगे। देखो कोई भी साइकिल है, कोई भी न्यूट्रिएंट है, वो या तो एटमॉस्फेयर से आ रहा है या वो वेदरिंग से आता है, ठीक है जी, एटमॉस्फेयर या वेदरिंग से आता है। और देन उसके बाद क्या होता है, वो जनरली प्रोड्यूसर्स पहले उसे इनटेक करेंगे, जो प्राइमरी प्रोड्यूसर्स होंगे जैसे पौधे हैं, प्लांट्स हैं, वो इसे इनटेक करेंगे। उसके बाद क्या होगा, ये जो है इसको कौन इनटेक करेगा, देन सेकेंडरी कंज्यूमर्स इसे इनटेक करते हैं। इनका जो भी बेसिकली आपका ऑर्गेनिक वेस्ट होगा वो कहाँ पे जाएगा, वो दोबारा सॉइल में जाएगा, सॉइल में दोबारा न्यूट्रिएंट्स बनेंगे एंड देन ये दोबारा जो है प्रोड्यूसर्स इसको लेंगे और एक कंटिन्यूसली हम लोग क्या देखते हैं, इस तरह का साइकिल चलता हुआ देखेंगे, ठीक है जी। जो कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो हमेशा आपको किस में मिलेंगे, वो हमेशा आपको स्टैंडिंग क्रॉप में देखने में मिलेंगे, इंसान के अंदर, जानवर के अंदर, है ना, या फिर जो है प्लांट्स के अंदर आपको देखने में मिलेंगे। इससे हम लोग क्या कहते हैं, स्टैंडिंग, ये बेसिकली स्टैंडिंग क्रॉप के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है जी। एंड उसके बाद क्या होता है, सॉइल में चले जाते हैं, सॉइल के बाद या तो ये दोबारा बाहर चले जाएंगे, ठीक है जी, या तो दोबारा से बारिश हो गई बहुत ज़्यादा तो ये न्यूट्रिएंट कुछ बाहर चले गए, या जो है गैसेस बन के जो है बाहर निकल गए। तो इस तरह के कुछ ना कुछ इनपुट एंड आउटपुट देखने को मिलता है, ठीक है। फिर से समझाता हूँ इसको। देखो, इनपुट न्यूट्रिएंट्स का इनपुट होता है, ये इनपुट होता है, जाते हैं इकोसिस्टम में रहते हैं और देन उनका या तो आउटपुट हो जाता है या इकोसिस्टम में ही सर्कुलेट करते रहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं, न्यूट्रिएंट साइकिल बोल देते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल्स इसके, बहुत सारे एग्जाम्पल है इसके। आ, इसको जूम करने नहीं है अपना थोड़ा सा, आ, इसको थोड़ा सा आप ऐसे करो, इसको अपना क्वालिटी ठीक करो वीडियो को अपना थोड़ा सा, ठीक है। It is, it may be because of the quality of the video, थोड़ा सा वीडियो क्वालिटी ठीक करो, ठीक हो जाएगा। और इसको उस, उस मोड पे देखो, अपना लैंडस्केप मोड पे वीडियो को। एनीवेज, सो यहाँ पे देखो ये जो है आपका क्या है, दिस इज आपका लिथोस्फेरिक साइकिल है, है ना, लिथो वाली साइकिल है। देखो आपको रॉक मिनरल से आपको जैसे मान लो फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस रॉक से आया है ना, सॉइल में पहुंचा, सॉइल में जो है क्या हुआ, इसको प्रोड्यूसर्स ने लिया, प्रोड्यूसर्स को कंज्यूमर्स ने खाया, कंज्यूमर्स के अंदर गया, कंज्यूमर जो है इन्होंने डेट्रीटस किया, प्रोड्यूसर्स का जो है डेट्रीटस आया, ये जो है दोबारा डिकम्पोज हुआ तो सॉइल में दोबारा चला गया, और इस तरह का कंटिन्यूस प्रोसेस आपको देखने को मिल रहा है।
ठीक है जी, ओके, अंडरस्टूड, यस। हाँ, चैट थोड़ा सा हेल्प कर दिया करो यार बच्चों को, जो लोग थोड़े से अभी नाइव हैं थोड़ा, तो बता दिया करो उनको। वेरी गुड डिम्पल। हाँ, प्रीवियस लेक्चर डाउनलोड कैसे हो सकेंगे? यूट्यूब में डाउनलोड हो जाते हैं, देख लो जो जिस तरह से हो सकते हैं तो डाउनलोड कर लेना, सारी प्लेलिस्ट बनी हुई है भाई। एनीवेज, सो ये जो है this is called as carbon cycle, है ना। बहुत सारी साइकिल्स हैं यार, nutrient cycle like, uh, nitrogen cycle है, कार्बन साइकिल है। होमवर्क दे रहा हूँ आप लोगों को, लो होमवर्क लिख लो। कुछ साइकिल तो मैंने यहाँ पे दिखा दी हैं, बट होमवर्क में आपको नाइट्रोजन साइकिल पता करके आनी है। नाइट्रोजन साइकिल वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें बहुत सारे बैक्टीरिया काम करते हैं ना। कुछ होते हैं नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया जो कि नाइट्रोजन को नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करते हैं, डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होते हैं जो कि नाइट्रेट्स को दोबारा जो है वो, अ, नाइट्रोजन, एलिमेंटल नाइट्रोजन में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। बहुत सारे बैक्टीरिया होते हैं नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया, जैसे कि, अ, सुडोमोनास हो गया आपका, या फिर, अ, अ, राइजोबियम हो गए, इस तरह के बड़े सारे बैक्टीरिया हैं, तो ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, ठीक है। सो ये जो है आपकी एटमॉस्फेयर कार्बन साइकिल है। कार्बन देखो एटमॉस्फेयर से कैसे आया, बेसिकली इनको, इसको अपना पौधों ने लिया, ठीक है जी। पौधों में जो है देन कार्बन डिपॉजिट हो गया, ये कार्बन जो है, अ, इवेंचुअली जब ये जलेंगे, इनको हम जलाएंगे तो दोबारा कार्बन जो है एटमॉस्फेयर में पहुंच गया, है ना। ये जो है बहुत टाइम क्या होते हैं, ज़मीन में नीचे दब जाते हैं तो ऑयल और गैस बन जाती है, ये कार्बन स्टोर हो जाता है। हम जो है इसे फिर निकालते हैं, ते-, अपनी गाड़ी में तेल भरवाते हैं, और जब हम इसे एग्जॉस्ट निकालते हैं तो दोबारा कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन बाहर चले जाते हैं, है ना। इस तरह से जो है क्या हो रहा है, बेसिकली कार्बन की एटमॉस्फेयर में साइकिल देखने को मिलती है। Similarly there is sulphur oxide की साइकिल ऑल्सो। सल्फर ऑक्साइड भी इसी तरह से आपको देखने में मिलता है। सल्फर बेसिकली निकलता कहाँ से, बेसिकली एटमॉस्फेयर, अपना, सॉरी, सॉइल से निकलता है, ठीक है। सॉइल की साइकिल है। सल्फर फॉसिल फ्यूल से या फिर बेसिकली, अ, आपका, अ, इस तरह के जो है वोल्केनिक इरप्शन से, इससे सल्फर डाइऑक्साइड निकलता है आपका, ठीक है। एंड इवेंचुअली सॉइल से जो है प्लांट सल्फर इनटेक करते हैं, तो उसके बाद ये जब जलते हैं तो अब भी सॉइल सल्फर डाइऑक्साइड ऊपर जाता है, है ना। उसके बाद जब बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा तो पानी के साथ मिक्स होके ये सल्फ्यूरिक एसिड की रेन या एसिड रेन बन के नीचे गिर जाएगा। तो इस तरह से जो हम लोग क्या देखते हैं, ये कोई चक्कर नहीं, ये आप इधर से देख लेना इसको ना जब बाद में, तो इसमें पे कुछ नहीं लिखा हुआ, मेरे पीछे जो भी चीज़ है उसमें ज़्यादा कुछ लिखा नहीं हुआ। Okay, so this is basically sulphur oxides in, yes this is basically sulphur cycle, sulphur cycle. I hope sulphur cycle पता चली क्या है, ठीक है। सॉइल से निकलती है, सॉइल को जो है से कई फॉर्म्स में निकलती है, प्लांट्स इनटेक करते हैं या फिर वोल्केनिक इरप्शन के हिसाब से जो है हवा में सॉइल सल्फर डाइऑक्साइड पहुंचती है, प्लांट्स इनटेक करती है तो ये स्टैंडिंग क्रॉप में जाता है सल्फर थोड़ा सा, इनको जो है जानवर खाते हैं तो जानवरों के अंदर जाता है, ठीक है। इवेंचुअली जानवर मर जाते हैं तो क्या होता है, ये सल्फर डाइऑक्साइड या तो दोबारा ज़मीन में चला जाएगा या जो है ये एटमॉस्फेयर में चला जाएगा, ठीक है जी। सल्फर डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में क्या होता है, पानी के साथ मिक्स होता है, अगर बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन में हो जाए तो नीचे गिर जाता है दोबारा सल्फर या सल्फ्यूरिक एसिड के फॉर्म में या एसिड रेन के फॉर्म में। यस, ओके, सो बेसिकली बहुत सारी साइकिल्स हैं, मैंने नाइट्रोजन साइकिल यहाँ पे नहीं बताई, होमवर्क है वो आप लोगों के लिए, होमवर्क नाइट्रोजन साइकिल पढ़नी है, कार्बन साइकिल भी आपको पढ़नी है थोड़ी सी, एंड आपका जो है nitrogen cycle, carbon cycle, sulphur की साइकिल एंड फॉस्फोरस की साइकिल, ये आपको जो है याद थोड़ा सा पढ़ के आनी है, होमवर्क है आप लोगों के लिए, कुछ तो करो घर से, ठीक है, सारी सारी पकी पकाई खीर थोड़ा खानी है। ओके, सो ट्रॉफिक, फिर आता है food web, trophic food chains and trophic levels. Trophic level तो मैं आपको बता ही दिया बेसिकली कि जो न्यूट्रिशन के हिसाब से या एनर्जी के ट्रांसफर के हिसाब से हमने क्या देखते हैं, हमारे इकोसिस्टम में हम लोग लेवल्स देखते हैं, ठीक है जी, तीन चार, जनरली चार, तीन से ज़्यादा, चार से ज़्यादा लेवल्स आपको देखने को मिलते हैं, बहुत हद पांच लेवल देखने को मिलते हैं आपको। इसे हम लोग क्या कहते हैं, पहला trophic level, second trophic, third trophic, fourth trophic level, और अलग नाम से जैसे प्राइमरी कंज्यूमर्स, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हो गए, primary consumers, secondary consumers, tertiary consumers, ठीक है जी। इस तरह के जो है आपको अलग अलग ट्रॉफिक लेवल मिलते हैं based on energy transfer and based on the relationship of nutrition. Nutrition कैसे जो है सर्कुलेट हो रहा है एक लेवल से दूसरे लेवल, उन बेसिस पे हमने लेवल बना रखे हैं, इसे हम ट्रॉफिक लेवल्स बोलते हैं, ठीक है कि नहीं। अब इन्हीं ट्रॉफिक लेवल्स में आपको क्या देखने को मिलेंगे, कुछ ना कुछ जानवर देखने को मिलेंगे जो क्या कर रहे हैं, एनर्जी के इस तरह से ट्रांसफर कर रहे हैं। तो ये जो एक लीनियर चेन हमें बनती हुई दिखती है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग फूड चेन बोलते हैं, ठीक है जी। फूड चेन में जैसे मैंने आपको ये दिखा था पीछे पौधा है, पौधे को जो है पहले कीड़े ने खाया, कीड़े को जो है छोटी बर्ड ने खाया, ठीक है, छोटी बर्ड ने खाया, देन छोटी बर्ड को जो है बड़ी बर्ड ने खाया, है ना। तो बेसिकली इसको जो है हम लोग क्या बोलते हैं, this is basically a food chain. But actually प्रकृति में फूड चेन नहीं होती है, प्रकृति में जो है आपको फूड वेब देखने को मिलता है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि एक जानवर सिर्फ एक ही चीज़ खा रहा है, ऐसा नहीं होता है। बड़े सारे जानवर जो है बड़े सारे जानवरों को खा रहे होते हैं या उनसे न्यूट्रिशन ड्राइव कर रहे होते हैं। जैसे पेड़ को सिर्फ ये कीड़े थोड़ा खाते हैं, पेड़ को जो है और भी बहुत सारे वो खाएंगे, जैसे कि बग्स हो गए, बाकी बग्स हो गए, वो खा रहे हैं, ठीक है जी। ग्रास हॉपर है वो खा रहा है, है ना। तो ग्रास हॉपर को बेसिकली फिर जो है बेसिकली लेटर से फ्रॉग खा रहा है, है ना, और कीड़े को भी फ्रॉग खा रहा है, एंड फ्रॉग को जो है स्नेक खा रहा है, है ना, और स्नेक जो है छोटे बर्ड्स को भी खा रहा है, ठीक है, बर्ड्स फ्रॉग को खा रहे हैं, स्नेक को जो है बड़ी ईगल खा रही है, ठीक है, स्नेक को जो है पीकॉक खा रहा है, या फिर पीकॉक को जो है बेसिकली वुल्फ खा रहा है, या लोमड़ी खा रही है, लोमड़ी को जो है बड़े जानवर खा रहे हैं। तो इस तरह से जो है बहुत एक कम्प्लेक्स वेब देखने को मिलता है एक्चुअली हमारे इन्वायरमेंट में, और इसे हम लोग क्या कहते हैं, फूड वेब बोलते हैं, ठीक है जी। सो फूड चेन एक लीनियर चेन है, बट एक्चुअली हमारे उसमें क्या एग्जिस्ट करता है, फूड वेब एग्जिस्ट करता है कि एक जानवर जो है ये एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म बाकी बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर अपने न्यूट्रिशन के लिए डिपेंड होता है।
ठीक है कि नहीं, अंडरस्टूड। सो ये बेसिकली आपका फूड चेन, फूड वेब होता है। तो देखिए this is simply a food chain. आप देख सकते हैं यहाँ पे फूड चेन, घास, घास को ग्रास हॉपर खा रहा है, ग्रास हॉपर को चूहा खा रहा है, चूहे को जो है आउल खा रहा है। बट एक्चुअल में आपको क्या देखने को मिलता है, एक्चुअल में आपको फूड वेब देखने को मिलता है, एक जानवर बड़े सारे जानवरों के साथ न्यूट्रिशन ले रहा होता है और इससे क्या बनती है, हमारी ट्रॉफिक लेवल बनती है। Primary producer, secondary, primary consumer, secondary consumer and tertiary consumer. ठीक है, क्वेश्चन चैट के लिए क्वेश्चन, हाँ इंटर रिलेटेड आप बोल सकते हो, सिंपली भाषा में inter related food chain is called as food web. Question chat के लिए कि भाई इस टर्शरी ट्रॉफिक लेवल के बाद भी आपको और ट्रॉफिक लेवल क्यों नहीं देखने मिलते? जनरली किसी भी इकोसिस्टम चल जाओगे तीन से चार ट्रॉफिक लेवल से ऊपर आपको देखने को नहीं मिलते। क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, जल्दी से आंसर कर दो इसको, लगेगा कि भाई आप पढ़ रहे हो। Why there are only three to four trophic levels only, बता दो भाई। हाँ जी, yes, why there are only three to four trophic levels, कुछ तो बोल दो कोई। तीन से चार ट्रॉफिक लेवल क्यों होते हैं? ओके सो यस यस बिल्कुल। सो बेसिकली क्या हो रहा है, एनर्जी जो है, एनर्जी जैसे जैसे हम लोग एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल पे जा रहे हैं, नहीं ऐसा नहीं, एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल जाते हैं तो एनर्जी जो है इसका फ्लो जो है वो बहुत कम हो रहा है, एनर्जी का जो ट्रांसफर है वो धीरे धीरे कम हो जाता है। मैंने बताया ना, only ten percent energy is moving forward, ten percent, ten percent, ten percent, तो बहुत कम एनर्जी जो है तीसरे लेवल के बाद बहुत कम एनर्जी पहुंचती है। तो इतने अगर ज़्यादा इससे ऊपर भी कोई ट्रॉफिक लेवल होगा तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएगा, बिकॉज उसको प्रॉपर एनर्जी इंटेक नहीं मिल पाएगा। प्लस यहाँ पे जो रेस्पिरेशन रेट या फिर लॉस ऑफ एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा हाई है। यहाँ पे देखो जैसे मैंने कहा टेन परसेंट है, यहाँ पे थर्टी फोर्टी परसेंट रेस्पिरेशन रेट होता है, यहाँ पे फिफ्टी परसेंट के आसपास पहुंच जाता है। बट ऊपर के लेवल्स में जो है it reaches up to sixty, sixty, seventy percent पहुंच जाता है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिजम्स हैं और इतना ज़्यादा एनर्जी बर्न करते हैं। हम लोग देख लो कितना एनर्जी बर्न करते हैं, कितनी दो सौ, ढाई, दो हज़ार, ढाई हज़ार कैलोरी रोज खानी होती है हमको जिंदा रहने के लिए ना। तो बेसिकली इतना एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं कि हम लोग इससे ऊपर ट्रॉफिक लेवल बना ही नहीं सकते, नेचर बना ही नहीं पाते, क्योंकि ना ही एनर्जी उतनी पहुंच रही है, ना ही रेस्पिरेशन रेट जो है वो और ज़्यादा कर सकते हैं।
ओके, यस, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, गुड चैट। चलो आगे आ जाते हैं हम लोग, देन बात करते हैं इकोलॉजिकल पिरामिड्स के बारे में, जो कि हम लोगों को इकोसिस्टम्स में देखने को बनते हैं। इकोलॉजिकल पिरामिड्स, पिरामिड जो है बेसिकली क्या है, it's a statistical, statistical tool है, है ना, जो हम लोग यूज करते हैं, स्टैटिस्टिकल टूल है एज इन सच। पिरामिड्स को हम लोग एक्चुअली में देखते नहीं है, बेसिकली हम बनाते हैं पिरामिड्स, है ना। जैसे पिरामिड ऑफ नंबर्स है, नंबर्स का जैसे ये बेसिकली टिपिकली देखो आप, this is a grassland ecosystem. Grassland ecosystem में आप देखो किस तरह से पिरामिड नंबर बन रहा है। प्राइमरी प्रोड्यूसर देखो यहाँ पे कितने ज्यादा हैं, अराउंड अलग अलग तरह के पेड़ घास के वो मिला के सम पांच लाख से ऊपर जो है, सॉरी अट्ठावन लाख से ऊपर जो है आपको यहाँ पे वैरायटीज देखने को मिल रही है प्लांट्स की, ठीक है, स्पीसीज देखने को मिल रही है। पर जब हम प्राइमरी से सेकेंडरी, प्राइमरी कंज्यूमर के ऊपर जाते हैं, बीस कीड़े पतंगे छोटे जो जानवर हैं, तो ये सात लाख के आसपास में मिल रहे हैं। फिर हम सेकेंडरी कंज्यूमर के ऊपर जाते हैं तो ये तीन या तीन लाख के आसपास में मिल रहा है। और जब टर्शरी कंज्यूमर के पास जाते हैं तो तीन या चार अलग अलग तरह की स्पीशीज देखने को मिल रही है। तो हम क्या देख रहे हैं, ये पिरामिड बन गया ना इस तरह से, इस तरह का एक पिरामिडिकल रिप्रेजेंटेशन बन गया आपका, जिसमें primary producer, secondary, primary consumer, secondary consumer and tertiary consumers आपको देखने को मिल रहे हैं। जनरली जो कौन है, these are top of the food chain predators. हम लोग यहाँ पे खड़े हैं ना। तो बेसिकली ये आपका क्या है, दिस इज आपका पिरामिड ऑफ नंबर्स, ठीक है। तो पिरामिड ऑफ नंबर्स इन्वर्टेड हो सकता है क्या? दी दी इकोलॉजिकल पिरामिड जो है वो अपराइट भी हो सकते हैं, जैसे अपराइट आप देख पा रहे हो, और इन्वर्टेड भी होते हैं, ठीक है, अपराइट भी होते हैं, इन्वर्टेड भी आपको देखने को मिलते हैं। जैसे सेम आपका पिरामिड जो है वो इन्वर्टेड भी हो जाता है, कैसे? ऐसे इन्वर्ट हो सकता है, ठीक है जी। सबसे नीचे जो है एक सिंगल ट्री है, एक सिंगल ट्री की स्पीशी है, उस ट्री के अंदर जो है लेटेस्ट से अलग अलग तरह की स्पीशीज रह रहे हैं, जैसे कि आपका some ants are there, then उसके बाद लेटेस्ट से सम बग्स यहाँ पे रहते हैं, सम छोटे छोटे कीड़े टाइप के, लाइक पाँच से दस स्पीशीज आपको ये देखने को मिल रही हैं, ठीक है जी। इनके अंदर जो है फर्दर जो है हम लोगों को बड़े सारे इनके अंदर पैरासाइट्स देखने को मिलते हैं, इन पैरासाइट्स के अंदर हाइपर पैरासाइट्स देखने को मिल सकते हैं। तो इस तरह के जो है बेसिकली आपके इन्वर्टेड पिरामिड्स हैं, नंबर ऊपर की तरफ इंक्रीज भी होते आपको दिख जाते हैं, ठीक है कि नहीं। तो दे आर बेसिकली पायरामिड्स और इन्वर्टेड भी हो सकते हैं, अपराइट भी हो सकते हैं। Similarly biomass, biomass means weight के हिसाब से होता है, ठीक है नहीं। Biomass means it is according to the weight कि हर एक ट्रॉफिक लेवल में कितनी स्टैंडिंग क्रॉप है। तो पिरामिड ऑफ बायोमास क्या होता है आपका, जैसे यहाँ पे ग्रासलैंड में देखोगे तो यहाँ पे हजार किलो के आसपास में, यहाँ पे सौ किलो रह गया, यहाँ पे दस किलो रह गया, यहाँ पे एक किलो रह गया, है ना। तो ये अपराइट भी हो सकता है, ये इन्वर्टेड भी हो जाता है। जैसे कि जनरली आपका जो पिरामिड ऑफ ओशन इकोसिस्टम जो होते हैं उसमें बायोमास इन्वर्टेड होता है। सबसे नीचे आपको क्या मिलते हैं, कोरल्स देख, ओ सॉरी, आप सबसे नीचे आपको देखने को मिलते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स देखने को मिलते हैं। ये नंबर्स हैं बहुत ज़्यादा है, पर अगर मास पर यूनिट पर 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 मीटर क्यूब देखोगे तो this is very less, like चार ग्राम ग्राम पर मीटर क्यूब आपको देखने मिलता है। इसके ऊपर जो है जू प्लैंक्टन्स हैं, ठीक है जी, आठ के आसपास में इसके ऊपर आपको जो है छोटी फिशेज हैं, सोलह इसके ऊपर जो है आपको बड़ी फिशेज हैं, चौबीस ग्राम पर मीटर क्यूब। तो ऊपर जैसे जैसे जाते हैं तो बायोमास एक्चुअली इंक्रीज करता है, आपको देखने को मिल रहा है। दिस इज बायोमास ऑफ, ये भी जो है इन्वर्टेड हो सकता है एंड uh, सीधा जो है अपराइट हो सकता है। बट जो चीज आपकी इन्वर्टेड नहीं हो सकती वो है पिरामिड ऑफ एनर्जी, ठीक है जी। पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा क्या होगी, ऐसी अपराइट ही देखने को मिलेगी। क्यों? बिकॉज जो एनर्जी है वो ऊपर जाते हुए कम ही होती है, ठीक है जी। रूल है टेन परसेंट जो है as we move trophic level तो टेन परसेंट एनर्जी का जो है लॉस आपको देखने को मिल, ट्रांसफर ऑफ ट्रांसफर में जो है सिर्फ टेन परसेंट ही आपको देखने को मिलती है, ठीक है कि नहीं। पर शंकर बुक से पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहो जी, पेपर के बाद भी नहीं खत्म होगी, पढ़ते रहो, बहुत बढ़िया। <laughs> ठीक है, शंकर की बुक पढ़ो, एनटी का पेपर निकल जाएगा तब भी नहीं खत्म होने वाली है। एनीवेज, तो आगे आ जाओ। उसके बाद ये आपके बेसिकली क्या हो गए, इकोलॉजिकल पिरामिड्स हो गए, ठीक है जी। नेक्स्ट करो आगे हम लोग ecology are ecological pyramids. Next moving forward, आप देन आते हैं हम लोग लैंडस्केप की तरफ, खत्म करने लगे हम लोग बस। दिस इज लैंडस्केप आ गया। लैंडस्केप जैसे मैंने आपको बताया एक ही पैच के अंदर देखो कितने सारे इकोसिस्टम आपको देखने मिल रहे हैं। This is shrub land ecosystem, grass land ecosystem, river ecosystem है आपका, फॉरेस्ट इकोसिस्टम हो गया आपका, है ना। तो अलग अलग तरह के इकोसिस्टम जो है एक पर्टिकुलर एरिया में जो है वो क्या कर रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं, फॉर्मिंग अ लैंडस्केप। ये मैंने आपको पीछे भी बताया था पिछली बारी कि इसमें बेसिकली जैसे हम बचपन में वो नहीं बनाते, ड्राइंग नहीं बनाते थे, ड्राइंग करते थे ना बचपन में हम लोग कि ये देखो इस तरह से पहाड़ बना दिए एंड देन एक नदी बना दी, है ना, सूरज बना दिया, तो यहाँ पे अपना एक हट बना दी, यहाँ पे जंगल बना दिया, है ना, इस तरह से। तो ये बेसिकली क्या है, ये कुछ नहीं है, एक लैंडस्केप हम लोग बना रहे हैं जिसमें अलग अलग तरह का forest ecosystem, mountain ecosystem, grassland ecosystem, forest ecosystem, river ecosystem, ये सारे जो है क्या कर रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। बेस्ट एग्जांपल इसका जैसे क्या है, नेशनल पार्क्स हो गए या वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, ये क्या है आपके, even tiger reserve, they are not an ecosystem, they are actually a landscape, ठीक है, अंडरस्टूड, यस। देन जहां पे बहुत सारे लैंडस्केप्स मिलते हैं आपको, वो क्या बनाते हैं आपके बायोम्स बनाते हैं। बायोम्स, बायोम्स भी बहुत बड़े बड़े एरियाज हैं आपके, they are huge areas, huge huge areas of similar climatic condition, similar physical environment, और उसके कारण सिमिलर तरह का आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलता है, सिमिलर तरह का आपको यहाँ पे बेसिकली एक बायो जानवरों की जो लाइफ है वो देखने को मिलती है, ठीक है। जैसे कि आपका ये आपका 10 डिग्रीज साउथ 10 डिग्रीज नॉर्थ, ये इक्वेटर है आपका, है ना, by the way 10 degree south 10 degree north, ये वाला रीजन में आपको जो है this is one of the biome, है ना, एक बायोम आपको मिलता है, this is called as tropical rain forest biome, tropical rain forest biome बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बायोम जो है यहाँ पे देखो एक ही सिमिलर तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन देखने को मिल रही है। कौन सी सिमिलर तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन? एवरेज जो टेम्परेचर है वो 24 डिग्री से 27 डिग्री होता है, कोई ठंड नहीं होती, सारा साल यहाँ पे गर्मी रहती है। एवरेज रेनफॉल जो है वो 200 से 250 सेंटीमीटर मिल जाती है, हर रोज के आसपास में बारिश हो जाती है, है ना। यहाँ पे जो है आपको क्या मिलेंगे, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बायोम मिलता है, बड़े बड़े घने वर्षावन आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। बेयर ग्रिल्स के एपिसोड में आपने देखा भी होगा, मैन वर्सेस वाइल्ड में बड़े बड़े जंगल आपको देखने मिलेंगे। पेड़ जो है साठ साठ मीटर की हाइट पकड़ लेते हैं, पेड़ जैसे कि इबनी, महागनी, रोजवुड, इस तरह के पेड़ आपको देखने को मिलते हैं। और बड़े घने जंगल होंगे आपके, मतलब बेहिसाब घने जंगल, इनमें से मैन्यूवर करना मुश्किल हो जाता है, इतना कि सन की लाइट तक नहीं पहुंचती यहाँ पे, ठीक है जी, वेरी वेरी डेंस, और अंदर खड़े बंदे को पता ही नहीं चलेगा कि भाई ऊपर क्या पहर चल रहा है, ठीक है कि नहीं। यहाँ पे सब कुछ ऊपर जाने के लिए स्ट्रगल करता है, लेंटेनाज, बड़े बड़े एपिफाइट्स, इस तरह के बेल लगती हैं, सब जो है ऊपर पहुंचने की कोशिश करते हैं ताकि थोड़ी सनलाइट ले लें, है ना। काई से भरा रहता है ये इन्वायरमेंट। बहुत सारी मूवीज अगर आपने देखी होंगी तो जैसे इंपॉर्टेंट एनाकोंडा मूवी देखी होगी तो उसमें भी यही चीज़ दिखाई हुई है, या अगर आपने प्रेडेटर मूवी देखी होगी स्टार्टिंग वाली तो उसमें भी यही सारा इन्वायरमेंट दिखाया हुआ है। ओके, सो ये एक तरह का बायोम हो गया है ना। इस तरह के बहुत सारे बायोम्स आपको देखने में मिलते हैं। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट बायोम है, डेजर्ट बायोम है, टुंद्रा बायोम। टुंद्रा बिल्कुल आपको पोल्स की तरफ को मिलेगा, जहां पे बिल्कुल जो है क्या है, बर्फ बर्फ से ढका हुआ जो है आपका एनवायरनमेंट है। टुंद्रा बायोम, यहाँ पे आपको बड़े बड़े जंगल नहीं देखने को मिलेंगे, यहाँ पे सिर्फ आपको छोटी छोटी घास या मॉस देखने को मिलती है, वो भी कोस्टल एरियाज में, है ना। टाइगा बायोम, इसके नीचे आपको टाइगा बायोम मिलेगा 66 डिग्रीज के आसपास में, 66 डिग्रीज के आसपास में, 60 टू 66 डिग्रीज के आसपास में टाइगा बायोम। यहाँ पे एक ही तरह के पेड़ देखने को मिलेंगे, वो है कॉनिफरस तरह के पेड़ आपको होते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे जो है बर्फ़ जो है वो 6 से 8 महीने बर्फ़ पड़ती है, एक ही तरह के जंगल देखने मिलेंगे कॉनिफरस तरह के, ठीक है। पाइन, फिर, स्प्रूस, लार्ज के पेड़ आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो इस तरह के अलग अलग तरह के बायोम्स हैं, ठीक है। ये बायोम्स यहाँ पे मैंने आपको यहाँ पे दिखाए हुए हैं, इसको आपको पढ़ना है। अमेज़न फॉरेस्ट ट्रॉपिकल, हाँ ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट वाला रीजन हो गया आपका, ठीक है जी। ये देखो ये बायोम है आपका, सब polar, tundra, boreal forest. Boreal is basically taiga biome, है ना। टाइगा बायोम जहां पे मैंने आपको वही कॉनिफरस के पेड़ दिखाए। प्रेरीज होते हैं, कोल्ड डेजर्ट्स होते हैं, जैसे आपका आ, इसको मैं ना अगर आपको यहाँ पे बना के दिखा देता हूँ, अलग अलग उस पर अलग अलग क्लाइमेट के हिसाब से होते हैं। एक इक्वेटर पे देखो ये जीरो डिग्रीज इक्वेटर हो गया, तो ये ऊपर सबसे ऊपर जो है नाइन्टी सिक्सटी सिक्स डिग्रीज के ऊपर ऊपर वाली जगह जो है sixty six and half degrees के ऊपर आर्कटिक सर्कल, नीचे जो है एंटार्क्टिक सर्कल, इसके नीचे आपको देखने को मिलेंगे पोलर एंड तुंद्रा बायोम, ठीक है जी, पोलर एंड तुंद्रा बायोम, जिसमें मैंने आपको बताया सारा साल जो है बर्फ से ढका रहता है ये, और परमाफ्रॉस्ट रीजन्स होते हैं। परमाफ्रॉस्ट मतलब बर्फ से सारा साल जो है सॉइल ढकी हुई है, ठीक है कि नहीं। और यहाँ पे आपको ज़्यादा वेजिटेशन देखने को मिलती है, बिल्कुल घास, छोटी छोटी घास या मॉसेस देखने को मिलते हैं। इसके ऊपर आपको मिलेगा टाइगा, टाइगा या बोरियल जिसे हम बोलते हैं, taiga type biome, boreal type, जिसमें मैंने आपको बताया इस तरह के कॉनिफरस तरह के पेड़ देखने में मिलते हैं, पाइन फिर स्प्रूस लार्च के। इसके ऊपर जो है आपको तीन हिस्सों में डिवाइड हो जाता है जनरली। एक है आपका टेम्परेट डेसुडियस, ठीक है, इधर से दिखाता हूँ ये वाला, ये आपका जो है this is, ये आपके मोस्टली टेम्परेट डेसुडियस टाइप के पेड़ यहाँ पे देखने को मिलेंगे, जैसे ब्रिटिश टाइप का क्लाइमेट है, कनाडा में जो क्लाइमेट आपको देखने को मिलता है या कनाडा में जो आपको वेजिटेशन देखने को मिलती है, जहाँ पे आपको विलो के पेड़ हो गए, आपके मेपल का पेड़ देखने को मिलते हैं, इस तरह के पौधे देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद ये जो रीजन है आपके, दीज रीजन्स, नीचे वाले रीजन, ये सारे जो है आपके क्या हैं, they are basically prairie regions. ये प्रेरी रीजन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको बड़े बड़े घास के मैदान देखने को मिलते हैं। और अगर आपने चंगेज़ खान के बारे में सुना होगा या फिर ये सब जो है इस तरह के लोग यहाँ पे रहते थे, ठीक है जी। देन उसके बाद मोस्ट ऑफ यहाँ पे इधर ही रीजन्स में आपको सिक्स फोर्टी टू अपना सॉरी थर्टी फाइव डिग्री से ऊपर ऊपर आपको यहाँ पे कोल्ड डेजर्ट्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। जैसे आपका मंगोलिया हो गया या फिर आपका दैट गोबी डेजर्ट हो गया, वो आपको यहाँ पे देखने मिलेंगे। उसके नीचे जो है आपको बड़े सारे तरह के क्लाइमेट देखने मिलते हैं, लाइक टेन डिग्रीज के ऊपर ऊपर ये वाले रीजन में यहाँ पे आपको बड़े सारे क्लाइमेट देखने मिलते हैं, जैसे कि वार्म डेजर्ट, वेस्टर्न साइड में आपको वार्म डेजर्ट देखने को मिलेंगे, ठीक है, जैसे सहारा हो गया आपका, या फिर आपका एटाकेमा डेजर्ट है, सहारा डेजर्ट है आपका, थार डेजर्ट है अपना, ठीक है जी। बीच में जो है आपको बड़े बड़े घास के मैदान देखने को मिलेंगे, जैसे मैंने आपको सवानाज बताए थे, अफ्रीका में सवानाज देखने को मिलते हैं, ठीक है जी, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स कहते हैं इनको हम लोग। देन साइड में आपको जो है डेसुडियस टाइप के पेड़ देखने को मिलते हैं, जैसे कि हम लोगों के क्लाइमेट में देखने को मिलते हैं डेसुडियस के पेड़, जैसे साल के पेड़ मिलते हैं, टीक का पेड़ मिलते हैं, इस तरह के बड़े बड़े जंगल देखने को मिलेंगे। और बारिशें यहाँ पे कम ही होती हैं, ठीक है जी, कंपैरेटिवली सौ सेंटीमीटर के आसपास बारिश होती है। सबसे नीचे मैंने आपको बताया कौन सा, ये है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है जी। सो ये अलग अलग तरह के बायोम्स हैं, इनको अगर आपको पढ़ना है तो लाइक पढ़ने ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं, बस आपको ये ऊपर ऊपर से पता होना चाहिए कौन कौन से बायोम्स है। ये जो है टेम्परेचर के हिसाब से और रेनफॉल के हिसाब से अलग अलग बायोम्स की कैटेगरी डाल रखी है यहाँ पे। इन दोनों जो है चीज़ों को आपको थोड़ा सा स्टडी करना है, ठीक है कि नहीं। इसके अगर इसके अंदर डीप में जाने लगा तो बहुत डीप है, सात दो तीन लेक्चर तो मैं इसी पे ले जाऊंगा, बट मैं इस पे लेके जाना चाहता नहीं, ठीक है जी। फाइनली जहाँ पे सारे बायोम्स मिलते हैं वो क्या बनाते हैं, बायोम जहाँ पे जो इकट्ठे, इसको हम लोग कलेक्टिवली क्या बोलते हैं, बायोस्फीयर बोलते हैं। Biosphere is nothing but entire earth में जहाँ पे आपको लिविंग ऑर्गेनिज्म देखने को मिल रहे हैं उनको हम लोग बायोस्फीयर बोल देते हैं, ठीक है जी। Entire part of the earth where living thing exists and interacts, ठीक है। व्लादिमीर ए वर्नाडस्की के हिसाब से जो है इन्होंने जो है डिफाइन किया, बड़े ब्यूटीफुली डिफाइन किया बायोस्फीयर को 1926 में। It is the envelope of life, ठीक है जी, जहाँ पे प्लेनेट जो है वो कॉस्मिक मिल्यू को मिलता है। It is the envelope of life, जहाँ प्लेनेट और कॉस्मिक मिल्यू मिलता है और जहाँ पे जिंदगी जो है वो पनपती है, उसको हम लोग बायोस्फीयर बोलते हैं, ठीक है कि नहीं। सो ये जो था आज का लेक्चर है आप लोगों का, and that is it from my side. Thank you very much. अगर आप लोगों के पास कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, मैं अभी भी आपके साथ 10-15 मिनट जुड़ूंगा। हाँ जी guys, any doubt up till so far? जो लोग भी जुड़े हुए हैं बहुत बढ़िया भाई, इतना टाइम रहना जो है that is also very nice, so very good, अच्छे लगे रहो। इन केस कोई डाउट है तो फटाफट से पूछ सकते हो। हाँ जी, एनीथिंग चैट फटाफट। सो तीन लेक्चर लेने मैंने बेसिकली, चार लेने हैं अब तो। एक जो है आपका इकोलॉजी के कंसेप्ट्स पे हो गया, ठीक है, जिसमें हमने मोस्टली एनसीईआरटी वाले कवर कर लिए हैं। एनसीईआरटी अगर आप देखो ना, ग्यारहवीं बारहवीं की एनसीईआरटी है, ट्वेल्थ वाली, तो वो मैंने सारी कवर करवा दिया आपको। कल मैं जो है बायोडाइवर्सिटी के ऊपर टॉपिक्स लूंगा, एंड परसों जो है मैं पोल्यूशन के ऊपर टॉपिक लूंगा, और शायद अगर एक और लेक्चर लूँ तो उसमें मैं स्टेट्यूट्स, बेसिकली इंडियन स्टेट्यूट जो है वो कौन से हैं उनके ऊपर ले लूंगा। Savanna grasslands and other grassland, देखो इसको मैं इस तरह से दिखाता हूँ, चलो पूछ लिया है तो मना किसी को नहीं करेंगे। ये देखो, ये मान लो आपका क्या है, this is poles, है ना, पोल्स है 90 डिग्रीज नॉर्थ एंड ये आप लगा लो 0 डिग्रीज इक्वेटर, ठीक है। अब मैंने कर्व क्यों बनाया ये मत पूछना, कर्व क्यों बनाया, मैंने ऐसे ही बना दिया, मेरे से बना ऐसे तो मैंने ऐसे ही बना दिया, ठीक है जी। यहां से मैं आपको वेजिटेशन दिखाना स्टार्ट कर रहा हूं कैसी होती है। पोल्स, यहाँ पे क्या है बेसिकली बर्फ ही बर्फ है, दिस इज जस्ट बर्फ, और बिल्कुल तटवर्ती इलाकों में थोड़ा बहुत जो यहाँ पे घास, छोटी सी बहुत छोटी घास, मॉसेस और लिचन उग जाते हैं, लाइकन्स, मॉसेस, इस तरह की चीजें होंगी बस। यहाँ पे बड़े ही कैरेक्टरिस्टिक जानवर आपको देखने में मिलेंगे, जैसे यहाँ पे पोलर बियर देखने में मिलता है इन नदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, एंड एंटार्क्टिक में आपको पेंगुइन्स देखने को मिलते हैं, इकट्ठे नहीं मिलते, ये याद रखना, ठीक है। सदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलते हैं, आर्कटिक फॉक्स, आर्कटिक फॉक्सेस देखने को मिलती हैं, छोटी छोटी इस तरह के जो बड़े ही अडेप्टेड जानवर हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा जो भी इकोनॉमी, जो भी आपका बेसिकली जीवन है वो पानी के आसपास में पनपता है, क्योंकि यहाँ पे ही आपको थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन देखने को मिलता है। उसके बाद आता है आपका second type, this is taiga. Taiga में जैसे मैंने आपको बताया बड़े बड़े क्या मिलते हैं आपको, इस तरह के कॉनिफरस के जंगल देखने को मिलते हैं, कॉनिफरस के जंगल देखने को मिलेंगे। और ये जंगल जो है कभी पाइन के हो सकते हैं, फिर के हो सकते हैं, स्प्रूस के हो सकते हैं, लार्च के जंगल होते हैं, सारा साल हरे रहते हैं और बेसिकली इनमें छः से आठ महीने तो बर्फ़ ही पड़ी रहती है और सिर्फ चार पाँच महीने के लिए जो है सॉइल दिखती है। तो यहाँ पे सिर्फ इसी तरह के आपके जंगल हो सकते हैं, ठीक है। स्टिल कंपैरेटिवली काफ़ी जो है जानवरों की वैरायटीज़ आपको देखने को मिल जाती है, जैसे वुल्फ्स आपको देखने को मिल जाते हैं, साइबेरियन टाइगर्स, वुल्फ्स, इस तरह के जो है जानवर आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और आगे आ जाओ, टाइगा के बाद जो है देन हम लोगों को जो है डिसूडियस टाइप के जंगल देखने को मिलते हैं, या फिर आपका बेसिकली मिक्स टाइप की वेजिटेशन देखने को मिलते हैं, जिसमें अगर थोड़े पहाड़ी वाले इलाके या ज़्यादा ठंडे वाले इलाके में चले जाओ तो वहाँ पे पाइन के पेड़ भी होंगे, जो आपके सॉरी कॉनिफरस पेड़ होंगे, इन्हें हम कॉनिफरस बोलते हैं बेसिकली, है ना। और अगर थोड़ा बारिश ज़्यादा हो रही है तो वहाँ पे हम लोग डेसुडियस टाइप के पेड़ भी देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मेपल का पेड़। मेपल का देखा ना, जो उसके झंडे में मेपल का पेड़ है कनाडा के, मेपल विलो के पेड़ आपको देखने को मिल जाते हैं। क्रिकेट बैट बनता है विलो से, विलो के पेड़ से, है ना। इंडिया में कहाँ मिलता है विलो, वो बताओ भाई फटाफट चैट में, ठीक है। मेपल हो गया, विले हो गया, इस तरह विलो इस तरह के मिलते हैं। काफ़ी विविधता यहाँ पे जानवरों की देखने को मिलते हैं, काफ़ी ज़्यादा जानवर आपको देखने को मिलेंगे और ये काम यहाँ पे होता है, ठीक है जी। इस इन्हीं जगहों के अंदरूनी इलाकों में आपको क्या देखने को मिलता है, बड़े छोटे घास के मैदान देखने को मिले हैं, बड़े बड़े घास के मैदान देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम लोग प्रेरीज बोल देते हैं, या जिन्हें हम लोग बेसिकली प्रेरीज बोलते हैं इधर वाली साइड में, यूएसए वाली साइड में, या फिर हम लोग जो है कि शॉर्ट ग्रासेस वाले रीजन रीजन बोल देते हैं, जिन्हें अब मैं जो नाम ही भूल गया बेसिकली, यूरोप में क्या बोलते हैं इनको, यूरोप में क्या बोलते हैं भाई, किसी को पता है तो बताओ भी, मैं भूल गया, दिमाग से निकल गया है। ग्रासलैंड्स होते हैं बेसिकली, टेम्परेट रीजन के ग्रासलैंड्स ही हैं, तो प्रेरीज बोलते हैं या इसको, मेरे को सवानाज ही दिमाग में आ रहा है, पता नहीं क्यों, सवानाज नहीं बोलते, कुछ और बोलते हैं। हाँ, पैम्पास प्रेरीज नहीं, बेसिकली यूरोप में क्या बोलते हैं इनको ना, वो मेरे को याद नहीं आ रहा है। पैम्पास बोलते हैं इनको साउथ अमेरिका में, साउथ अमेरिका में पैम्पास बोलते हैं इनको, ओके, चलो एनीवेज यहाँ पे आपको जो है बड़े बड़े जो है ग्रासलैंड टाइप के जानवर देखने मिलते हैं, जैसे घोड़े देखने में मिलते हैं, ठीक है, घोड़े हो गए या बाइसन हो गए, इस तरह के जानवर आपको देखने में मिलते हैं। और इनको अब जो है हम लोग एग्रीकल्चर के लिए काफ़ी एक्सटेंसिवली यूज़ करते हैं। नहीं भाई, मैं यूरोप की बात कर रहा था, आप वेल्ड जो है वो हम साउथ अफ्रीका में बोलते हैं इनको। एनीवेज इसके और आगे आ जाओ, हम लोग जो है फिर आते हैं ट्रॉपिकल रीजन्स में। ये आपके ट्रॉपिकल रीजन्स आ गए, ठीक है। ट्रॉपिकल टेम्परेट रीजन में कई कई बार अंदर जगह में बिल्कुल ये घास भी नहीं पैदा होती और बिल्कुल कोल्ड जो है डेजर्ट टाइप के रीजन देखने मिलते हैं, कोल्ड डेजर्ट्स। ये आपके जो हो गए जैसे कि गोबी, टकला मकान, ये इस तरह के डेजर्ट आपको देखने को मिलते हैं। स्टेपेज बोलते हैं, बहुत बढ़िया जी, यूरेशियन स्टेपेज बोलते हैं इसको। ओके वंडरफुल, मेरे को याद ही नहीं आ रहा था दिमाग में, स्टेपेज बोलते हैं इसको, ठीक है। कोल्ड डेजर्ट भी आपको देखने को मिलते हैं। फिर ट्रॉपिकल में भी तीन टाइप के देखने को मिलते हैं। एक जहाँ पे बारिशें, ईस्टर्न साइड में जहाँ पे बारिशें बहुत होती हैं तो वहाँ पे हमें डिसूडियस टाइप के जंगल देखने को मिलते हैं, डिसूडियस टाइप के वेजिटेशन, जिससे टीक, साल, सैंडलवुड तरह के पेड़ और काफ़ी ज़्यादा घनी आबादी वाले जंगल देखने को मिलते हैं। टेम्परेट डेसुडियस भी देखने को मिलते हैं, जैसे चाइना वाले रीजन में वहाँ पे भी हैं बड़े बड़े आपको डेसुडियस के पेड़ और हरे एवरग्रीन बैम्बू देखने को मिल जाएगी। इसके वेस्टर्न साइड में आपको वार्म डेजर्ट्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमारा थार हो गया या फिर ईरान में जो है दस्ते लूर दस्ते कबीर हो गया, इस तरह के जो है आपको डेजर्ट देखने को मिलेंगे। और फिर आपका जो है इक्वेटर, और यहाँ पे हाँ बीच में जो है कहीं पे सवानास भी देखने को मिलते हैं, छोटी छोटी घास के मैदान जहाँ पे झाड़ियाँ कई कई बारी काफ़ी बड़ी हो जाती है, जिन्हें हम एलिफेंट ग्रास बोलते हैं। यहाँ पे आपको जो अफ्रीका वाला रीजन है जहाँ पे हमको बड़े बड़े जो है जो कैट्स है, बिग कैट्स हैं या फिर बिग सफारी हैं, उस तरह की क्लाइमेट देखने को मिलता है। छोटे छोटे घास के मैदान होंगे, कई कई जगह बड़ी बड़ी झाड़ियाँ भी हो जाती हैं और छोटे छोटे पेड़ भी देखने को मिलते हैं, ठीक है जी। वहाँ पे आपको जनरली लॉयंस या इस तरह के जो सिंगल सफारी देखने को मिलते हैं। और इक्वेटर में बड़े बड़े पेड़, बड़े बड़े एवरग्रीन पेड़, ये आपके बेसिकली एवरग्रीन पेड़ होते हैं। और क्यों होते हैं? बिकॉज यहाँ पे सारा साल गर्मी और सारा साल बारिश रहती है, ठीक है। So they are called as evergreen. Okay चलो जी, हाँ ठीक है जी, ठीक है, thank you. Okay so that is it from my side, और आज के लिए इतना ही है। ज्योग्राफी ऑप्शनल है, किसी और दिन बात करेंगे विवेक आराम से। अभी तो ज्योग्राफी अभी भूल जाओ, अभी जितना ये कर रहे हैं वो करते हैं, उसके बाद ज्योग्राफी ऑप्शन का भी बता देंगे, नो प्रॉब्लम्स, ठीक है। जम्मू कश्मीर में विलो ट्रीज होते हैं, मणिपुर में भी होते, मणिपुर में होते हैं ये तो मुझे नहीं पता, बट जम्मू कश्मीर में काफ़ी होते हैं। और विलो से जो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्रिकेट बैट्स बनाते हैं ना, अच्छे क्रिकेट के बैट बनते हैं। एनीवेज, और ठीक है जी, चलो ठीक है guys, so thank you very much. आज के लिए इतना ही करते हैं। इनकेस कोई डाउट है तो फटाफट पूछ लो चैट पे, नहीं तो फिर मेरी तरफ से बाय बाय है। ठीक है जी, लगे रहो, continue, all the best and ऐसी पढ़ाई करते रहो। और एक दो दिन रह गए मेरे साथ, उसके बाद आपको हिस्ट्री वाले सर को दे देंगे।